नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Rukmini publication the platform का जो RRB NTPC stage 1 की एग्ज़ाम हुई थी, ये उसका टोटल क्वेश्चन बैंक होने वाला है और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है सभी एग्ज़ाम की दृष्टिकोण से। दोस्तों यह जो है Rukmini publication का volume 3 है। इसमें दोस्तों ऑप्शनल क्वेश्चन मिलेंगे आपको। इसमें टोटल 3500 प्लस प्रश्नों को सम्मिलित किया गया है और जैसा कि इसका कंटेंट्स है वो है सेट 1 से लेके 85 तक। तो इसमें टोटल आपको 1 से 85 तक मिलने वाले हैं सेट। तो पहला वाला प्रारंभ करते हैं जो कि 28/12/2020 शिफ्ट पहले में पूछा गया प्रश्न है। दोस्तों आपको बता दें यह वीडियो थोड़ी सी लॉन्ग होने वाली है और थोड़ी स्पीड अगर मेरी ज़्यादा लगे तो आप मोबाइल पे जाके कम कर लेना। तो चलिए दोस्तों प्रारंभ करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इसमें दिए गए हैं सम्मान विज्ञान के प्रश्न। तो चलिए देखते हैं। पहला प्रश्न है, किसी पदार्थ की मात्रा को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस इकाई का उपयोग किया जाता है? तो वो है मोल। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा DRDO द्वारा विकसित एक मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम है? तो वो है पिनाका। नेक्स्ट प्रश्न है, उबंटू क्या है? तो उबंटू एक दोस्तों ऑपरेटिंग सिस्टम है। नेक्स्ट है, computer और इंटरनेट के डोमेन में URL का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सहजीवी संबंध को दर्शाता है? तो इसमें है काई। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु से होता है? तो इसमें चिकन पॉक्स। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस माध्यम से ध्वनि नहीं जा सकती? तो निर्वात से। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, सेरीकल्चर शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है रेशम की खेती से। नेक्स्ट है, यदि किसी व्यक्ति का द्रव्यमान पृथ्वी की सतह पर 60 kg है तो चंद्रमा की सतह पर उस व्यक्ति का द्रव्यमान कितना होगा? तो दोस्तों भार जो है परिवर्तित होता है, द्रव्यमान परिवर्तित नहीं होता है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा 60। नेक्स्ट प्रश्न है, computer के किस भाग को उसका मस्तिष्क कहा जाता है? तो वो है CPU। Next है, समान अध्ययन के प्रश्न। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पूर्वोत्तर भारत के पूर्वोत्तर भारत के सेवन सिस्टर राज्यों का सदस्य नहीं है, तो इसमें नहीं है सिक्किम। नेक्स्ट है, किस सिख गुरु ने खालसा पंथ की स्थापना की थी? तो यह गुरु गोविंद सिंह जी। सबरीमाला मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये दोस्तों केरल में स्थित है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक दिल्ली में स्थित नहीं है? तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस के हिसाब से है तो इसमें नहीं स्थित है, तो वो है बुलंद दरवाजा। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम से लेकर डांडी तक प्रसिद्ध नमक मार्च शुरू किया था। डांडी गुजरात के किस जिले में स्थित है? तो ये है नवसारी। नेक्स्ट है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह किसने कहा था? तो ये कहा था बाल गंगाधर तिलक ने। 1 अप्रैल 2019 से किन दो बैंकों को बैंक ऑफ बड़ौदा में विलय कर दिया गया है? तो वो है विजया बैंक और देना बैंक। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये शिमला में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बिम्स्टेक का सदस्य नहीं है? निम्न में से बिम्स्टेक का सदस्य नहीं है, तो इसमें नहीं है मालदीव। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? तो ये है आत्माराम पांडुरंग। नेक्स्ट है, इनमें नेक्स्ट प्रश्न है, दक्षिण अमेरिका का कौन सा दो देश जो है स्थल रुद्ध है? तो ये है पराग्वे और बोलिविया। नेक्स्ट है, किस भारतीय राज्य की मुख्य भूमि की तटरेखा सबसे लंबी है? तो भैया इसका है गुजरात। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा श्रीनगर और लेह को जोड़ता है? तो ये है जोजिला। नेक्स्ट है, महारत्न केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रमों की सूची में निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी शामिल है? तो इसके अकॉर्डिंग देखें, ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो कोल इंडिया लिमिटेड। नेक्स्ट है, भारत के किन दो शहरों के बीच पहली semi high speed train Vande Bharat Express चलती है? तो पहली चली थी नई दिल्ली से बनारस या वाराणसी जंक्शन। नेक्स्ट है, चित्रकला की पट चित्र शैली निम्नलिखित में से किस राज्य की सबसे पुरानी और लोकप्रिय कला है? पट, तो ये है भैया उड़ीसा का। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति हैं? तो श्री नीलम संजीव रेड्डी। नेक्स्ट प्रश्न है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? तो इसका है the Hague में। नेक्स्ट है, गोबी मरुस्थल निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? गोबी, तो इसका आंसर हो जाएगा एशिया में। नेक्स्ट है, राज राजतरंगिणी के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं कल्हण। कल्हण। नेक्स्ट प्रश्न है, पानीपत का दूसरा युद्ध अकबर और हेमू के बीच किस वर्ष लड़ा था? तो ये हुआ था 1556 में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है? तो इसमें है जो है चीन है, फ्रांस है, यूनाइटेड किंगडम है, जापान जो है नहीं है, जापान नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न है, अंतिम प्रश्न है इस सेट का, लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? तो 552। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट सेट पर चलते हैं। सेट नंबर 2 है 28/12/2020 शिफ्ट सेकंड में आने वाले प्रश्नों को कवर करते हैं। चलिए विज्ञान के प्रश्नों को देखते हैं। निम्न में से कौन सा computer में सहायक मेमोरी या सेकेंडरी मेमोरी का हिस्सा नहीं है? तो ये है पी रोम। नेक्स्ट है, भारत का पहला परमाणु ऊर्जा स्टेशन कहाँ पर स्थापित किया गया था? मतलब किस वर्ष स्थापित किया गया था? 1969 में। नेक्स्ट है, इनमें से कौन अदिश राशि है? तो यह है द्रव्यमान। नेक्स्ट है, किस नियम के अनुसार स्थिर तापमान पर गैस के आयतन दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है? तो यह बॉयल का नियम। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से क्या परिसंचरण तंत्र का अंग नहीं है? तो इसमें बड़ी आंत नहीं है। नेक्स्ट है, computer की भौतिक स्मृति को संग्रहित परिणाम निकालने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसे बोलते हैं आउटपुट प्रोसेस। नेक्स्ट है, टैक्सोनॉमी का जनक किसे कहते हैं? तो कार्ल लीनियस। नेक्स्ट है, सापेक्षता का सिद्धांत किससे संबंधित है? अल्बर्ट। सापेक्षता का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो यह है अल्बर्ट आइंस्टीन। नेक्स्ट है, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बार्क कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है ट्राम्बे, यानी कि मुंबई के आसपास का क्षेत्र। नेक्स्ट है, सूचना प्रौद्योगिकी में NIU का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका होता है नेटवर्क इंटरफेस यूनिट। नेक्स्ट है, सेब से संबंधित रोग कौन सा है? सेब से संबंधित रोग को किस रूप में जाना जाता है, ऐसा बोल सकता हूँ, तो ये है फायर ब्लास्ट। नेक्स्ट है, लाइकेन एक ऐसा जीव है जो मतलब किसके सूचक होते हैं लाइकेन? तो आपने पढ़ा होगा वायु पॉल्यूशन के सूचक होते हैं या चेतावनी देते हैं। इसके बाद आते हैं जो है समान अध्ययन के प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना उत्तराखंड में स्थित है? तो इसमें है टिहरी हाइड्रो पावर कॉम्प्लेक्स।
नेक्स्ट है, जो तिरंगा झंडा स्टुटगार्ट में मैडम भीकाजी गामा ने फहराया था उसे चोरी छुपे ब्रिटिश भारत में कौन लाया था? कौन लाया था? अच्छा प्रश्न है। तो ये लाई थी इंदुलाल याज्ञिक। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में निम्नलिखित में से कौन सा संविधान संशोधन में नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया है? किस संविधान संशोधन द्वारा? तो यह है 42वें संविधान संशोधन द्वारा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा पुरस्कार केवल संगीत से संबंधित है? तो यह ग्रैमी पुरस्कार। नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना का पहला प्रयास सर्वप्रथम किया गया था दादा भाई नौरोजी के द्वारा। नेक्स्ट है, सूर्य का चमकता हुआ सतह क्या कहलाता है? तो यह है फोटोस्फीयर। नेक्स्ट है, मोपला विद्रोह किन वर्षों में हुआ था? तो ये हुआ था 21-22 के आसपास, मालाबार तट जो कि केरल के आसपास है, केरल ही में है। भारत सरकार ने इंद्रधनुष फ्रेमवर्क कार्यक्रम की शुरुआत किस वर्ष की थी? तो यह है सार्वजनिक, मतलब किस की शुरुआत किसके लिए की थी, सॉरी, तो सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों का पुनरुद्धार करने के लिए। नेक्स्ट है, एन किस देश की मुद्रा है? तो ये जापान की है। नेक्स्ट है, किसने ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ प्लासी का युद्ध लड़ा था? तो ये है सिराजुद्दौला। नेक्स्ट है, कौन सा राष्ट्र ने 5 बार कॉमनवेल्थ गेम की मेजबानी की है? तो ये है ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट है, संयुक्त अकेडमी वो साहित्य अकेडमी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? साहित्य अकेडमी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध गोल गुम्बद कहाँ पर स्थित है? तो ये कर्नाटक के बीजापुर के आसपास। नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग नरसंहार किस तिथि को हुआ था? ये हुआ था 13 अप्रैल 1919 को। नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग नरसंहार किस वायसराय के शासनकाल में हुआ था? तो इस टाइम पे थी चेम्सफोर्ड। नेक्स्ट है, निम्न में से उर्वरक क्रांति से कौन सा रंग, मतलब किस रंग से संबंधित है? तो यह भूरी क्रांति थी, उर्वरक क्रांति से संबंधित, उर्वरक से संबंधित थी। नेक्स्ट है, पृथ्वी ग्रह का कौन सा क्षेत्र जहां जीवन मौजूद है उसे क्या कहते हैं? पृथ्वी ग्रह का वह क्षेत्र जहां जीवन मौजूद है उसे क्या कहते हैं? जीवमंडल। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से राज्य में विधान परिषद है? तो इसमें आंध्र प्रदेश में है। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो यह न्यूयॉर्क में। नेट नेशनल प्रोडक्ट NNP क्या है? ये रहे उनके ऑप्शन। तो इसका अर्थ होता है NNP बराबर होता है GNP minus मूल ह्रास। नेक्स्ट है, भारत के संविधान सभा का विचार पहली बार किसने दिया था? तो ये है MN राय ने। नेक्स्ट है, इनमें से प्रसिद्ध संतूर वादक हैं शिव कुमार शर्मा। नेक्स्ट है, 49वीं समांतर रेखा किन किन देशों के बीच है? तो ये है अमेरिका, कनाडा। हाँ दोस्तों, अगर आपको इसका PDF चाहिए तो हमारे telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लें, उसका जो है लिंक मैं दे दूंगा अपने चैनल के डिस्क्रिप्शन में। तो चलिए नेक्स्ट सेट पर चलते हैं। तो 29/12/2020 पहली शिफ्ट में पूछे गए प्रश्नों को कवर करते हैं। समान विज्ञान। पहला प्रश्न है, निम्न में से किस रक्त समूह वाले लोगों को सार्वभौमिक प्राप्तकर्ता माना जाता है? तो ये है AB+। Next है, रॉबर्ट हुक ने किसकी खोज की थी? कोशिका की। नेक्स्ट है, थुम्बा को किसकी उपस्थिति के कारण रॉकेट लॉन्च के लिए आदर्श स्थल के रूप में चुना गया है? तो इसका आंसर है इक्वेटोरियल इलेक्ट्रोजेट्स के कारण। नेक्स्ट है, पित्त किसके द्वारा स्रावित होता है? तो ये यकृत द्वारा। नेक्स्ट है, नेत्र लेंस की अत्यधिक वक्रता का या टेढ़ापन का कारण क्या बन सकता है? तो ये निकट दृष्टि दोष। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? तो गूगल एक सर्च इंजन है, वेब ब्राउजर नहीं है दोस्तों। नेक्स्ट है, चूने के पानी का रासायनिक सूत्र क्या है? तो यह है CaOH का होल ट्वाइस। नेक्स्ट है, समान अध्ययन के प्रश्न। तो है, यूनेस्को द्वारा सांची स्तूप को विश्व धरोहर स्थल कब घोषित किया गया? तो 1989 में। नेक्स्ट है, किस देश में सबसे सफल सहकारी कृषि है? तो यह है डेनमार्क में। नेक्स्ट है, HTTP का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका है hyper text transfer protocol, option number B. Next है, कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्वराज की प्राप्ति का आह्वान किया गया था? तो ये है 1906 में। नेक्स्ट है, पुरातात्विक खुदाई के बारे में अर्नेस्ट मैके द्वारा लिखित पुस्तक का नाम क्या है?
तो पुस्तक का नाम है father excavations at Mohenjodaro. Next है, जापान में जापान के सम्राट अकिहितो द्वारा राजगद्दी के त्याग के साथ शुरू हुए नए साम्राज्यिक युग को किस रूप में जाना जाता है? तो ये रहे उसके ऑप्शन। तो इसका हो जाएगा किस रूप में जाना जाता है, उसे बोलते हैं रीवा। नेक्स्ट है, भारत की पहली सुपर फास्ट ट्रेन का नाम क्या है? तो यह है डेक्कन क्वीन। नेक्स्ट है, किस प्रसिद्ध लेखिका ने माधवी कुट्टी उपनाम का इस्तेमाल किया? माधवी कुट्टी उपनाम का इस्तेमाल किया, तो यह है कमला दास। नेक्स्ट है, सांसद आदर्श ग्राम योजना के प्रेरणा स्रोत कौन है? तो यह है महात्मा गांधी। नेक्स्ट है, निम्न में से भारत के किस वायसराय ने निर्वाचित स्थानीय सरकारी निकायों के सर्जन की पहल की? तो यह है रिपन ने, लॉर्ड रिपन। नेक्स्ट है, रूर क्षेत्र कहाँ का सबसे महत्वपूर्ण औद्योगिक क्षेत्र है? तो ये जर्मनी का है। नेक्स्ट है, जीएसटी किस तरह का कर है? तो यह है एक अप्रत्यक्ष कर है दोस्तों। कैसा कर है? अप्रत्यक्ष कर है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में स्वतंत्रता, समानता और बंधुता की अवधारणाएं किस देश से ग्रहण की गई हैं? तो ये है फ्रांस से ली गई हैं वहाँ के। 1857 के विद्रोह भारत में ब्रिटिश महिलाओं को समर्पित एक पेंटिंग इन मेमोरियम किसने बनाई? तो ये बनाई जोसेफ नोएल पेंटन। नेक्स्ट है, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा था? तो यह है परम 8000। नेक्स्ट है, चिश्ती सिलसिला के सबसे महत्वपूर्ण शिक्षकों में एक शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो यह है अजमेर में। नेक्स्ट है, भारत का संविधान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाता है 26 नवंबर को। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन किसने किया था? तो ये किया था ए.ओ. ह्यूम ने। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक बाघ आरक्षित क्षेत्र है? तो ये है गिर वन्यजीव अभ्यारण्य। लास्ट प्रश्न है, चंद्रयान सेकंड को लॉन्च करने के लिए किस लॉन्च यान का उपयोग किया गया था? तो यह है GSLV MK3 M1। चलिए चलते हैं नेक्स्ट टेस्ट पर। नेक्स्ट एग्जाम हुआ था 29/12/2020 सेकेंड शिफ्ट का। तो चलिए देखते हैं सामान्य विज्ञान के प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है लगभग में बताना है।
तो ये होता है 2 के आसपास। नेक्स्ट है, बायोफाइटा निम्नलिखित में से किस वनस्पति से संबंधित है? तो यह है मार्केंसिया। नेक्स्ट है, श्रृंखला में 4 प्रतिरोधकों जिनमें से प्रत्येक 1/4 ओम का है का उपयोग करते हुए अधिकतम कितना प्रतिरोध बनाया जा सकता है? तो यह 1 ओम का प्रतिरोध बन सकता है। नेक्स्ट है, पाइथन क्या है एक? पाइथन क्या है? सॉरी, पाइथन क्या है एक? तो एक प्रोग्रामिंग भाषा है। नेक्स्ट है, मायोपिया वाले व्यक्ति की दृष्टि को ठीक करने के लिए किस प्रकार के लेंस की आवश्यकता होती है? तो यह अपसारी लेंस। नेक्स्ट है, इंटेल कोर i9 क्या है एक? तो यह एक प्रोसेसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है? तो यह है ब्रह्मोस। नेक्स्ट है, बेरी बेरी रोग, बेरी बेरी एक रोग है जो किसकी कमी के कारण होता है, किस विटामिन की? तो यह होता है B1 की कमी के कारण। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से मानव रोगों में कौन सा रोग जीवाणु से होता है? तो यह टाइफाइड। नेक्स्ट है, समान अध्ययन के प्रश्न। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल नहीं है? तो इसमें नहीं है जंतर मंतर भैया विश्व धरोहर स्थल नहीं है। जो जो हैं वे हैं औरंगाबाद की जो अजंता की गुफा है और रानी की बाव है और सूर्य मंदिर कोणार्क का सूर्य मंदिर जो भी स्थित है। नेक्स्ट है, हुमायूं नामा किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी है गुलबदन बेगम द्वारा। नेक्स्ट है, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो यह जो उत्तराखंड में स्थित है। नेक्स्ट है, जीएसटी भारत में अधिरोपित एक अप्रत्यक्ष कर है। जीएसटी का पूर्ण रूप क्या है? इसका होता है goods and services tax. Next है, दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो वो है ब्राजील। नेक्स्ट है, भारत का केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? लखनऊ में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल जो है यूरेनियम खनन के लिए प्रसिद्ध है? तो वो है जादूगोड़ा। नेक्स्ट है, भारत की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग कौन सी है? बताइए कौन सी है? तो ये है अटल सुरंग। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? तो ये ताप्ती, नर्मदा ताप्ती दोनों गिरती हैं दोस्तों। नेक्स्ट है, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये है पेरिस में। नेक्स्ट है, लोकसभा लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो इसकी अध्यक्षता करता है लोकसभा के सभापति या अध्यक्ष। वो सभापति तो नहीं कह सकते, स्पीकर बोलते हैं, या लोकसभा का अध्यक्ष। नेक्स्ट है, एक प्रसिद्ध यात्री इब्न बतूता का मूल निवासी कहाँ का था? किस देश का मूल निवासी था? तो ये मोरक्को का था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य है? तो इसमें है अफगानिस्तान, और सबसे लास्ट में जुड़ा अफगानिस्तान, ये भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो ये है डॉक्टर BR Ambedkar. Next है, जातक कथाएं किस धर्म से संबंधित हैं? तो यह बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। नेक्स्ट प्रश्न ये रहा, कावेरी जल विवाद किन दो राज्यों के बीच है? कर्नाटक और तमिलनाडु। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की किस सत्र की अध्यक्षता की थी? तो वो है बेलगांव। नेक्स्ट है, गीत गोविंद किसके द्वारा लिखी गई, किसके द्वारा लिखित पुस्तक है? तो ये जयदेव हैं इसके लेखक। नेक्स्ट है, भारत में सांप्रदायिक चुनावी प्रणाली सबसे पहले किस प्लान में जो है या किस एक्ट द्वारा शुरू की गई थी? तो ये है, इसका आंसर हो जाएगा मार्ले मिंटो रिफॉर्म्स सुधार। नेक्स्ट है, कैबिनेट मिशन किस वर्ष भारत आया था? 1946 में। नेक्स्ट सेट पर चलते हैं। समान विज्ञान का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या तंत्रिका तंतुओं से बना होता है जो प्रतिवर्ती क्रियाओं के बीच मध्यस्थता करता है और आवेगों को मस्तिष्क तक और मस्तिष्क से विभिन्न भागों तक पहुंचाता है? तो ये है मेरु रज्जु। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की उपग्रह आधारित संवर्धन प्रणाली है? तो यह है गगन। नेक्स्ट है, प्लास्टिक में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? प्लास्टिक में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो एथिलीन का। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस प्राणी जगत के अंतर्गत वर्गीकृत किया गया है? निम्नलिखित में से किसे प्राणी जगत के अंतर्गत वर्गीकृत किया जाता है?
तो ये मेटाजोआ। नेक्स्ट है, भारत में निर्मित प्रथम नाभिकीय रिएक्टर कौन सा है? तो ये है अप्सरा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक जैविक घटक नहीं, अजैविक घटक नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक अजैविक घटक नहीं है? तो हरा पौधा। नेक्स्ट है, computer के संदर्भ में ट्रैकर बॉल एक कैसी डिवाइस है? तो यह एक इनपुट डिवाइस है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन अकशेरुकी प्राणियों में शामिल नहीं है? तो इसमें सरीसृप शामिल नहीं है। नेक्स्ट है, समान अध्ययन के प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या जम्मू और कश्मीर में स्थित है? तो यह है डाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत में केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित नहीं है? तो इसमें कोठारी आयोग नहीं है, बाकी हैं तो पुंछी आयोग है, राजा मन्नार आयोग है और सहकारिया आयोग है। नेक्स्ट है, महाविस्फोट सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? प्रतिपादक कौन थे, सॉरी? तो ये हैं जॉर्ज लेमेत्रे। नेक्स्ट है, सौर प्रभामंडल का प्रक्षेपण और अध्ययन करने हेतु कौन सा हेतु भारत के वैज्ञानिक मिशन को क्या कहा जाता है? सौर प्रभामंडल का प्रक्षेपण और अध्ययन करने हेतु भारत के वैज्ञानिक मिशन को क्या कहते हैं? तो ये है आदित्य L1। Next है, 1 किलोबाइट कितने बाइट के बराबर है? 1024। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से राज्य में विधान परिषद नहीं है? तो भैया इसमें केरल में नहीं है। नेक्स्ट है, जोजिला टनल प्रोजेक्ट कहाँ पर स्थित है? तो यह जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा 2014 में भारत का 29वां राज्य बना? तो यह है तेलंगाना। नेक्स्ट है, भारत में सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों में विनिवेश प्रक्रिया किस वर्ष प्रारंभ की गई? तो यह है 1991 में। नेक्स्ट है, 1912 में सिविल सेवाओं के संबंध में रॉयल कमीशन का गठन के समय वायसराय कौन थे? कौन था? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। नेक्स्ट है, OECD का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? OECD का मुख्यालय तो यह है पेरिस। नेक्स्ट है, महान साहित्यिक कृति मृच्छकटिकम के लेखक कौन हैं?
तो इसके हैं शूद्रक। नेक्स्ट है, भगवान महावीर का मूल नाम क्या था? वर्धमान। नेक्स्ट है, रिपब्लिक पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये हैं प्लेटो। नेक्स्ट है, बेरिंग जल डमरू मध्य किसे जोड़ता है? तो ये जोड़ता है आर्कटिक महासागर और प्रशांत महासागर को। नेक्स्ट है, किसी चट्टान में नतवलन को क्या कहते हैं? डाउन फोल्ड, हाँ क्या कहते हैं? तो इसे बोलते हैं अभिनति। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राचीन बौद्ध ग्रंथ है? तो यह है अभिधम्म कोश। नेक्स्ट है, विशिष्ट विशिष्ट द्वैत दर्शन के संस्थापक कौन थे? तो यह रामानु आचार्य। नेक्स्ट है, असम और अरुणाचल प्रदेश को जोड़ने वाला भारत का सबसे लंबा सड़क सह पुल क्या कहलाता है? तो इसे बोलते हैं बोगीबील ब्रिज। नेक्स्ट है, भारत का कौन सा राज्य सोने का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो वो है कर्नाटका। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन प्रख्यात व्यक्ति बारदोली से संबंधित हैं? तो ये हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट है, दास वंश की स्थापना किसने की थी? तो यह कुतुबुद्दीन ऐबक। नेक्स्ट है, लास्ट प्रश्न है इस सेट का, निम्नलिखित में से दक्षिण अफ्रीका की प्रशासनिक राजधानी कौन सी है? तो यह है प्रिटोरिया। नेक्स्ट टेस्ट सीरीज पर चलते हैं। तो देखते हैं 30/12/2020 शिफ्ट सेकंड में आने वाले सामान्य विज्ञान के प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, 1 विलयन चौक पाउडर के साथ अभिक्रिया करने पर एक गैस का निर्माण करता है जिससे चूने के पानी का रंग दुधिया हो जाता है। उस विलयन में क्या है? बताइए बताइए बताइए। तो उसमें है HCl। Next है, मीथेन का प्रतीक क्या है? CH4। Next है, computer फील्ड में OLE का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका होता है Object linking and embedding, तो OLE का होता है object linking and embedding. Next है, बल का SI इकाई क्या है? तो इसका होता है SI क्या होगा? न्यूटन होगा। नेक्स्ट है, केल्विन पैमाने पर पानी का हिमांक कितना होता है? तो ये होता है 273.15 केल्विन। नेक्स्ट है, भारत का पहला उपग्रह आर्यभट्ट अंतरिक्ष यान कब प्रक्षेपित किया गया था? तो ये था 19 अप्रैल 1975 को। नेक्स्ट है, कोशिका की खोज किसने की थी? तो रॉबर्ट हुक ने की थी। नेक्स्ट है, भारत का सबसे नया नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कौन सा है? तो ये है कुडनकुलम। नेक्स्ट है, बरगद के पेड़ का वनस्पतिक नाम क्या है? तो इसका होता है फाइकस बेधानेलेसस। ठीक है। नेक्स्ट है saman adhyayan के प्रश्न। तो पहला है, व्यक्तिगत का सिद्धांत या व्यक्तिगत की नीति किसके द्वारा तैयार की गई थी? तो ये थे लॉर्ड डलहौजी। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉनिक रूप से सामान खरीदना या बेचना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है ई कॉमर्स, जैसे कि फ्लिपकार्ट हो गया, अमेजोन वगैरह हो गया, मीशो हो गया। नेक्स्ट है, अंग्रेजों ने मैसूर के साथ कितने युद्ध लड़े थे? 4। नेक्स्ट, नोबेल पुरस्कार की कितनी श्रेणियां हैं? तो यह 6 श्रेणियों में दिया जाता है। नेक्स्ट है, फेसबुक के संस्थापक कौन हैं? Mark Zuckerberg. Next है, स्वच्छ भारत मिशन कब शुरू किया गया था? तो 2 अक्टूबर 2014 को। नेक्स्ट है, दहेज प्रतिषेध अधिनियम कब लागू किया गया? तो 1961 में। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक साक्षर राज्य कौन सा है? केरल। नेक्स्ट है, कोलेरू झील किस राज्य में स्थित है? तो यह जो है आंध्र प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट है, गदर पार्टी के सह संस्थापक थे? तो हरदयाल। नेक्स्ट, 1931 में निम्नलिखित में से कौन इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष हुए? 1931 में वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट है, सार्क में कितने सदस्य देश शामिल हैं?
तो इसमें है 8। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन कब आयोजित किया था? कब आयोजित किया गया था? दिसंबर 1885 में। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय अनुसंधान समिति का गठन कब किया गया था? तो 1962 में। नेक्स्ट है, स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का शुभारंभ किसने किया था? तो ये किए थे अटल बिहारी वाजपेयी। नेक्स्ट है, आर के नारायण का पहला उपन्यास इनमें से कौन सा है? तो है Swami and friends. Next प्रश्न है, निम्नलिखित में से भूतपूर्व आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? तो ये है कुचिपुड़ी। नेक्स्ट है, राज्यसभा में कितने सदस्य होते हैं? 250। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के किस भाग में भारत के नागरिकों के मौलिक अधिकार दिए गए हैं? तो यह है भाग 3। नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट है, सेवा क्षेत्र किसी अर्थव्यवस्था के मतलब किस का एक हिस्सा है? तो यह तृतीय क्षेत्र में सम्मिलित है। नेक्स्ट है, ताजमहल परिसर का निर्माण लगभग कब शुरू हुआ था? 1632 में। नेक्स्ट, लक्षद्वीप समूह और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के समुद्र तट सहित भारत की समुद्र तट की कुल लंबाई कितनी है? तो यह 7517। नेक्स्ट है, भारत रत्न का प्रावधान कब पेश किया गया था? तो 1954 में। नेक्स्ट सेट पर चलते हैं। नेक्स्ट है, 4 पहला महीना 2021 को पहली शिफ्ट में पूछे गए प्रश्नों को और टेस्ट सीरीज 7 है। चलिए सामान्य विज्ञान पर। पहला प्रश्न है, मानव शरीर में कौन सा अंग पित्त का रस उत्पादन करता है? तो ये है यकृत। नेक्स्ट है, computer में डेटा को किस रूप में संग्रहित किया जाता है? बाइनरी। नेक्स्ट है, फूल में गर्भकेसर क्या है? मादा प्रजनन अंग। नेक्स्ट है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जावा का आविष्कार किसने किया था?
James Gosling. Next है, हेपेटाइटिस ए किसके कारण होता है? तो ये विषाणु के कारण होता है। नेक्स्ट, भारत में कौन सा नाभिकीय विद्युत संयंत्र कहाँ पर, भारत में पहला नाभिकीय विद्युत संयंत्र कहाँ पर स्थापित किया गया? तो ये तारापुर। नेक्स्ट है, धातुओं के पतले तार के रूप में ढालने की विशेषता को क्या कहते हैं? क्या बोलते हैं? तो ये है तन्यता। नेक्स्ट है, इनसैट 1B को कब शुरू किया गया? तो यह है 1983 को। नेक्स्ट है, भौतिकी की कौन सी शाखा स्थिर तरल पदार्थ के गुणधर्मों से संबंधित है? तो यह है हाइड्रोस्टैटिक्स। नेक्स्ट है, मानव शरीर की पीएच रेंज कितनी है? 7.35 से 7.45 तक। नेक्स्ट है, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? तो ये नर्मदा। नेक्स्ट है, URL का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। नेक्स्ट है, संविधान, भारतीय संविधान में पहला संशोधन कब किया गया? 1951 में। नेक्स्ट है, नव कलेश्वर उत्सव किस राज्य से संबंधित है? तो ये उड़ीसा से संबंधित है। नेक्स्ट है, गोदावरी नदी का उद्गम किस स्थान से होता है? ब्रह्मगिरी की पहाड़ियाँ हैं। नेक्स्ट है, गांधी सागर बांध किस राज्य में स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट है, सांची का स्तूप का निर्माण किसने कराया था? किसने कराया था? अशोक ने। नेक्स्ट है, पोखरण परमाणु परीक्षण सेकेंड का कोड नेम क्या था? ऑपरेशन शक्ति। नेक्स्ट है, अकबर कब सम्राट बना? 1556 में। नेक्स्ट है, राजा रवि वर्मा ये क्या है? तो यह एक प्रसिद्ध चित्रकार रहे, केरल के हैं यह संबंधित। 1857 के विद्रोह को अंग्रेजों ने आखिरकार कब दबाया? 1859 में। नेक्स्ट है, RTI अधिनियम कब प्रभावी हुआ? अक्टूबर 1905 में, वो अक्टूबर 2005, सॉरी दोस्तों, अक्टूबर 2005 में। नेक्स्ट है, किस उद्योग में कच्चे माल के रूप में चूने के पत्थर का उपयोग किया जाता है? तो यह सीमेंट उद्योग में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे कम आयु का नोबेल विजेता है?
मलाला यूसुफजई। नेक्स्ट है, कहा जाता है कि 1906 में भारत का प्रथम राष्ट्रीय ध्वज कहाँ पर फहराया गया था? पहली बार कलकत्ता। नेक्स्ट है, भारत का पहला उच्च न्यायालय कहाँ पर स्थापित किया गया? कलकत्ता। नेक्स्ट है, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन का गठन कब किया गया? तो ये हुआ था 1924 में। नेक्स्ट है, प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य ध्यान किस पर था? कृषि पर। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध हिंदी उपन्यास तमस किसने लिखा है? तो ये लिखा है भीष्म साहनी। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी हैं सदस्य? तो 10। नेक्स्ट है, साइमन कमीशन कब भारत आया? तो ये आया था 28 में, 1928 में। नेक्स्ट है, भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य? तो यह उड़ीसा। नेक्स्ट है, भारत ने पहली बार ओलंपिक खेलों में किस वर्ष भाग लिया था? 1900 में। नेक्स्ट टेस्ट सीरीज पर चलते हैं। नेक्स्ट है टेस्ट सीरीज 8, जो कि हुआ था 4 जनवरी 2021 सेकेंड शिफ्ट में। चलिए चलते हैं सामान्य विज्ञान के प्रश्नों पर। पहला प्रश्न है, हमारे शरीर में वसा संचायक ऊतक कौन सा है? तो यह एडिपोज टिश्यू। नेक्स्ट है, नवंबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार भारत में कितने परिचालित नाभिकीय ऊर्जा रिएक्टर हैं? अच्छा प्रश्न है, ये आया हुआ है NTPC में, 4 जनवरी को आया है। तो इस अभी तक चल रहा है 22 जानकारी के मुताबिक। नेक्स्ट है, टेलीकॉम क्षेत्र में ISP का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका पूर्ण रूप है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। नेक्स्ट है, न्यूटन की गति के प्रथम नियम का अन्य नाम क्या है? तो इसे बोलते हैं जड़त्व का नियम भी। नेक्स्ट है, टैक्सोल किस पेड़ से निकाला जाता है? तो ये निकलता है सूची वृक्ष से। नेक्स्ट है, GSAT 31 क्या है? तो यह दूरसंचार उपग्रह है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी नोबल गैस है?
तो ये आर्गन। नेक्स्ट है, MS office 2010 की एक्सेल वर्कबुक में डिफ़ॉल्ट तौर पर कितनी सीट्स शामिल होती हैं? तो इसमें 3 सीट शामिल होती हैं। नेक्स्ट है, चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इसमें होगा मेथेनोइक अम्ल। नेक्स्ट है, यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो यह है न्यूयॉर्क में। नेक्स्ट है, 1875 में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किसने की थी, जो बाद में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय बना है? तो ये की थी सैयद अहमद खान। नेक्स्ट है, प्रख्यात समाज सुधारक और महिला शिक्षा के लिए कार्य करने वाली पंडित रामाबाई सरस्वती किस भाषा की महान विदुषी थीं? तो ये थी संस्कृत की। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो इनका होता है दोस्तों, इनका कार्यकाल कितना होता है बताइएगा। तो इनका होता है 2 वर्ष। नेक्स्ट है, वर्तमान में संविधान की 8वीं अनुसूची में कितनी भाषाएं सम्मिलित हैं? 22। 8वीं अनुसूची में कितनी भाषाएं सम्मिलित हैं? तो है 22। नेक्स्ट है, दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण किस वर्ष पूरा हुआ? 1656 में। नेक्स्ट है, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? अप्रैल 1935 में। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का लिंग अनुपात क्या है? 943। नेक्स्ट है, राजभाषा अधिनियम की धारा 3 के माध्यम से संघ की का राजकीय कार्यों के लिए अंग्रेजी भाषा के निरंतर इस्तेमाल को किस वर्ष में लागू किया गया था? तो 1965 में। नेक्स्ट है, भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के अनुसार भारत के 9 गम्य अंतर्देशीय जलमार्गों की कुल लंबाई कितनी है लगभग? तो यह 14,500। नेक्स्ट है, वर्णनात्मक इतिहास की पुस्तक इंडिया आफ्टर गांधी किसने लिखी? रामचंद्र गुहा ने। नेक्स्ट है, फतेहपुर सीकरी स्थित बुलंद दरवाजा अकबर द्वारा किस किस पर अपनी विजय के प्रतीक के रूप में बनाया गया था? तो ये था गुजरात विजय के उपलक्ष्य में। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय से कितने सदस्य मनोनीत किए जाते थे? 2।
नेक्स्ट है, भारत में पहली ब्रिटिश प्रेसिडेंसी की स्थापना कहाँ की गई थी? भारत में पहली ब्रिटिश प्रेसिडेंसी की स्थापना कहाँ की गई थी? सूरत। नेक्स्ट है, भारत में श्वेत क्रांति के जनक किसे माना जाता है? तो डॉक्टर वर्गीज कुरियन। नेक्स्ट है, फसलों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा निकाय न्यूनतम समर्थन मूल्य की अनुशंसा करता है? तो ये है CACP। Next है क्वेश्चन, संसद द्वारा निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया था? 2009। नेक्स्ट है, गांधी स्मृति एवं दर्शन समिति का गठन किया गया था कब? तो ये सितंबर 1984 में। नेक्स्ट, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष शुरू किया गया? 1973 में। नेक्स्ट, भारत में पहली यात्री रेलगाड़ी कब चली? 1853 में। नेक्स्ट है, दूसरी वंदे भारत एक्सप्रेस किन शहरों के बीच चली थी? तो ये चली थी नई दिल्ली से कटरा, और दोस्तों पहली चली थी नई दिल्ली से बनारस। 32वां प्रश्न है, विधवा पुनर्विवाह की अनुमति देने वाला कानून हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? 1856 में। नेक्स्ट है, भारत देश का दक्षिणतम बिंदु कौन सा था? इंदिरा पॉइंट। नेक्स्ट है, सुशील कुमार ने किस खेल के लिए ओलंपिक पदक जीता था? तो ये कुश्ती के खिलाड़ी हैं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट टेस्ट पर। अगला है सेट नंबर 9, जो कि 5 जनवरी 2021 पहली शिफ्ट में आए हुए प्रश्न। तो चलिए चलते हैं समान विज्ञान पर। पहला प्रश्न है, फूलों के अंडाशय के अंदर छोटे मनके जैसी संरचना को क्या कहते हैं? तो इसे बोलते हैं बीजाणु। क्या बोलते हैं? बीजाणु। नेक्स्ट है, computer के क्षेत्र में LIFO का पूर्ण रूप क्या है? तो last in first out. Next है, विभिन्न विद्युत सुरक्षा उपकरणों में से विद्युत धारा के तापीय प्रभाव पर आधारित उपकरण क्या कहलाता है?
नेक्स्ट है, कुलीन जमींदारों के पतन के बारे में सत्यजीत रॉय की प्रसिद्ध फिल्म कौन सी है? तो यह है जल, कौन सी है ये फिल्म, सही से दिख नहीं रहा। जलसा घर। कौन सी फिल्म है? जलसा घर। नेक्स्ट है, कुलीन जमींदारों के पतन के बारे में सत्यजीत रॉय की प्रसिद्ध फिल्म कौन सी है? तो जलसा घर। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनता है 29 अप्रैल को प्रतिवर्ष। नेक्स्ट है, भारत में राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो 1953 में। नेक्स्ट है, भारत में राजनैतिक शब्दावली में आया राम गया राम, आया राम गया राम की अभिव्यक्ति किसकी व्याख्या के लिए लोकप्रिय हुई? तो यह गयालाल। नेक्स्ट, एक अलग आंध्र प्रदेश के लिए हुए आंदोलन को क्या कहा जाता है? कहा जाता था? तो इसे बोलते हैं आजाद आंध्र आंदोलन। नेक्स्ट, 1913 में साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय का नाम था? रविन्द्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट है, खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो अली बंधुओं ने। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी इनपुट डिवाइस नहीं है? कुलीन जमींदारों के पतन के बारे में सत्यजीत रॉय की प्रसिद्ध फिल्म कौन सी थी? तो ये थी जलसा घर। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया जाता है? तो 29 अप्रैल को। नेक्स्ट है, भारत में राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना कब हुई? तो 1953 में। नेक्स्ट है, भारत में राजनीतिक शब्दावली में आयाराम आयाराम गयाराम की अभिव्यक्ति किसकी व्याख्या के लिए लोकप्रिय हुई? तो ये गयालाल के लिए। नेक्स्ट है, एक अलग आंध्र प्रदेश के लिए हुए आंदोलन को क्या कहते हैं? तो ये आज़ाद आंध्र प्रदेश आंदोलन, आज़ाद आंध्र आंदोलन। नेक्स्ट है, 1913 में साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय का नाम क्या है? तो ये रविन्द्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट है, खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किया था अली बंधु ने। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी इनपुट डिवाइस नहीं है? प्लॉटर। प्लॉटर एक प्रिंटर, बड़ा प्रिंटर है। नेक्स्ट, कुल लागत प्रति इकाई उत्पादन लागत को किस रूप में जाना जाता है? औसत लागत। नेक्स्ट है, औपनिवेशिक शासन की स्थापना निम्न में से सबसे पहले कहाँ पर की गई? बंगाल में। नेक्स्ट है, तमिल नव वर्ष किस नाम से जाना जाता है? तो ये कहलाता है बरूसा पिरप्पू। नेक्स्ट, पूर्वी तट का सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है? तो यह चेन्नई। नेक्स्ट है, अर्थव्यवस्था में पूंजी स्टॉक की वृद्धि शुद्ध निवेश या नए पूंजी निर्माण द्वारा मापी जाती है, जिसे किस रूप में व्यक्त किया जा सकता है? तो यह शुद्ध निवेश बराबर सकल निवेश माइनस मूल ह्रास। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान निम्न में से किसे मशीनों और प्रौद्योगिकी का महिमा मंडन नहीं करने का कारण मानव समाज का प्रतीक माना गया है? तो यह चरखा। नेक्स्ट, लंदन में संपन्न हुए दूसरे गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किसने किया था? महात्मा गांधी ने। वस्तुओं के निर्यात और आयात के संतुलन को किस रूप में संदर्भित किया जाता है? तो इसे बोलते हैं व्यापार संतुलन। नेक्स्ट है, भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति द्वारा पहली बात्या भट्टी का उद्घाटन कर राउरकेला स्टील प्लांट का शुभारंभ किया गया, कब? 1959 में। नेक्स्ट है, स्थायी बंदोबस्त लागू होने के समय वर्धमान के राजा कौन थे? तो यह तेजचंद्र। नेक्स्ट है, तंजावुर का कौन सा मंदिर में चोल वास्तुकला का उदाहरण है जिसका निर्माण सम्राट राजराज प्रथम ने कराया था? तो ये है बृहदेश्वर मंदिर। यूएन के उस प्रमुख अंग का पहचान करें जो 1994 में निलंबित हो गया था। न्यास परिषद। नेक्स्ट है, शेड्स ऑफ सेफ्रॉन पुस्तक के लेखक कौन हैं?
तो इसके लेखक हैं सबा नकवी। नेक्स्ट है, यूएन के 8वें महासचिव कौन थे? यूएन के 8वें महासचिव कौन थे? तो बताइए इसका यूएन के 8वें महासचिव कौन थे? तो इसके हैं Ban Ki Moon, Ban Ki Moon. Next है, भारत का 100वां अंतरिक्ष अभियान कब शुरू किया गया था? 100वां, तो ये किया गया था सितंबर 2012 में। अगला सेट है 10, जो कि 5 जनवरी 2021 को सेकंड शिफ्ट के सामान्य विज्ञान के प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य ऊतक है जो किसी पौधे में इसकी जड़ों से पत्तियों तक जल पहुंचाता है? तो वो है जाइलम। नेक्स्ट है, भोजन के पाचन में क्या मदद करते हैं? तो लार मदद करता है। नेक्स्ट है, टेलीफोन के संदर्भ में ADSL का पूर्ण रूप क्या है? तो बताइए दोस्तों। तो इसका होता है asymmetrical digital subscriber line. Next है, निम्न में से कौन सा एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है? तो इसमें नॉर्टन। नेक्स्ट है, इंटरनेट तक पहुंचने के लिए निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता होती है? तो ये होता है यूनिक IP address. Next है, ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के कितने परमाणु मौजूद होते हैं? तो ये होते हैं O3 होता है उसका, तो 3 हो जाएंगे दोस्तों। तापमान में किसकी वृद्धि के साथ प्रतिक्रिया की दर स्थिरांक दुगनी हो जाती है? बताइए दोस्तों क्या कह रहा है इसका। तो इसका हो जाएगा 10 डिग्री वृद्धि के साथ जो है प्रतिक्रिया की दर स्थिरांक दुगनी हो जाती है। नेक्स्ट है, उस प्रक्रिया का नाम बताइए जिसके द्वारा कोई एकल कोशिका स्वयं को दो भागों में विभाजित करती है। तो यह है दोहरा विखंडन, दोहरा विखंडन नहीं, ये हो बाइनरी विखंडन दोस्तों। क्या है? बाइनरी विखंडन। नेक्स्ट है, समान अध्ययन के प्रश्न। कोरोमंडल तट निम्नलिखित में से किन दो राज्यों में गृह भूमि है? कहाँ पर स्थित है? इसका मेन ये है, तो यह है तमिलनाडु आंध्र प्रदेश के पास। नेक्स्ट है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने अपने चंद्र अन्वेषण मिशन चंद्रयान 2 के लिए किस प्रक्षेपण यान का उपयोग किया था? तो यह है GSLV MK3। Next है, भारत शासन अधिनियम 1935 ने पहली बार मतलब किसकी व्यवस्था की गई है? तो यह प्रांतीय स्वायत्तता की व्यवस्था की गई है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन संयुक्त राष्ट्र प्रणाली का बाहरी निरीक्षण निकाय है? तो यह संयुक्त निरीक्षण इकाई। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राजा ने कश्मीर में चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन किया था? तो यह है कनिष्क। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से पहाड़ियों में से किसकी पश्चिमी सीमा पर भारतीय रेगिस्तान स्थित है? किस पहाड़ी के? तो यह है अरावली। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र महासभा 21 जून को किस रूप में मनाती है? कौन सा दिवस मनता है? तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। नेक्स्ट है, भारत के निम्नलिखित स्वतंत्रता सेनानियों में से किसे सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है? तो ये है खान अब्दुल गफ्फार खान। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा शीत मरुस्थल है? इनमें से कौन सा शीत मरुस्थल है? तो ये है पेंटागोनिया का। नेक्स्ट है, गरीबी हटाओ किस राजनीतिक नेता का नारा था? तो ये दिया था इंदिरा गांधी ने। नेक्स्ट है, पोंगल पक्षी गणना निम्नलिखित में से किस राज्य की पहल है? तो ये है तमिलनाडु। नेक्स्ट है, भारत में वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी कब लागू किया गया? तो 1 अप्रैल, बताइए कब लागू किया गया? 1 अप्रैल की 1 जुलाई? तो ये था 1 जुलाई 2017 को। नेक्स्ट है, एलिफेंटा की गुफाएं कहाँ पर स्थित हैं? तो ये है धारापुरी द्वीप पर स्थित है। नेक्स्ट है, भारत में और संबंध गतिविधियों हेतु ऋण के संवितरण में सबसे अधिक हिस्सेदारी वाणिज्यिक बैंकों की है। तो कौन से बैंकों में मतलब कृषि मतलब सबसे ज़्यादा वाणिज्यिक बैंकों की है? तो इसका बताना है आपको कृषि। नेक्स्ट है, अब इसको बता रहा हूँ मैं, भारत में कृषि और संबद्ध गतिविधियों हेतु ऋण के संवितरण में सबसे अधिक हिस्सेदारी वाणिज्यिक बैंकों की है। नेक्स्ट है, गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी ने किस साम्राज्य को चेरी कहा था? तो अवध को। नेक्स्ट है, 1974 में रेलवे हड़ताल का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किया था जॉर्ज फर्नांडिस। नेक्स्ट है, पहली यात्री रेलवे ट्रेन बॉम्बे और थाने के बीच कब चली? तो ये चली थी 1853 में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन लंदन में पहले गोलमेज सम्मेलन में शामिल नहीं हुआ था?
तो इसमें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था, दूसरे वाले में भाग लिया था जिसमें महात्मा गांधी गए थे। भारत का सबसे बड़ा नदी द्वीप मजूली किस नदी पर स्थित है? तो यह ब्रह्मपुत्र नदी। नेक्स्ट है, प्राचीन स्मारकों और पुरातात्विक स्थलों और अवशेष अधिनियम 1958 के अनुसार कोई भी संरचना, मूर्तिकला, शिलालेख आदि जो कम से कम कितने वर्षों से अस्तित्व में है प्राचीन कहलाएंगे? तो ये हैं 100 वर्षों तक अगर ऐसे ही अस्तित्व में है तो वो प्राचीन कहलाएंगे। परिभाषा दी गई है प्राचीन की। नेक्स्ट है, भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक कौन सा है? तो यह स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, किस देश में? तो यह फिलीपींस में स्थित है। नेक्स्ट है, ऊँटों को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है, इस धारणा से लिया गया है। तो यह है ऊँटों का उपयोग रेगिस्तान में परिवहन के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है, 1962 में भारत चीन युद्ध के दौरान त्यागपत्र देने वाले मंत्री का नाम बताइए। तो ये हैं BK Krishna Menon. Next है, प्रसिद्ध संगाई उत्सव पूर्वोत्तर भारत के किस राज्य द्वारा आयोजित एक वार्षिक सांस्कृतिक उत्सव है? तो यह मणिपुर। और दोस्तों अगर आपको इसका PDF चाहिए तो हमारे telegram ग्रुप को ज्वाइन कर ले, वहाँ पर इसका PDF मिल जाएगा। अगला है 11 नंबर सेट, जो कि 7 जनवरी 2021 फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए सामान्य विज्ञान के प्रश्नों पर चलते हैं। पहला प्रश्न है, computer पर रिमोट लॉगिंग की सुविधा कौन प्रदान करता है? तो ये प्रदान करता है टेलनेट। नेक्स्ट है, धनावेशित आयन को कहा जाता है धनायन। नेक्स्ट है, श्वसन तंत्र से संबंधित विभिन्न रोग किस प्रकार के पॉल्यूशन के कारण होते हैं? तो यह वायु प्रदूषण के कारण। नेक्स्ट है, खाद्य श्रृंखला के तीसरे पोषी स्तर में निम्नलिखित में से किसे शामिल किया गया है? तो यह द्वितीय उपभोक्ता। नेक्स्ट है, उस तत्व का नाम बताइए जिसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास 287 है। तो यह क्लोरीन 17 होता है। नेक्स्ट है, पेरिफेरल IO में कितने आउटपुट पोर्ट होते हैं? तो इसमें होते हैं 256। नेक्स्ट है, पर्यावरण और वन के संदर्भ में WCCB का पूर्ण रूप क्या है?
तो इसका होता है wild life crime control bureau. Next है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का एक अपरूप है? तो इसमें है हीरा। नेक्स्ट है समान अध्ययन के प्रश्न। 1922 में गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन स्थगित करने के मुख्य कारण क्या थे? तो यह जो है उत्तर प्रदेश में चौरी चौरा पुलिस स्टेशन में उग्र भीड़ के द्वारा आग लगा दी गई थी, इस कारण उसे बंद करना पड़ा था। नेक्स्ट है, भारत में कितने संगठन संयुक्त राष्ट्र के अंग हैं? तो ये हैं 26। नेक्स्ट है, भारत के त्रिचरण नाभिकीय शक्ति कार्यक्रम की स्थापना किसने की थी? <coughs> तो ये है डॉक्टर होमी भाभा। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी ने लॉर्ड इरविन को लिखे अपने पत्र में कितनी मांगें की थी जिनमें से कुछ को गांधी इरविन समझौता के रूप में स्वीकार किया गया था? तो यह 11 मांगें थी। नेक्स्ट है, world book and copyright day कब मनाया जाता है? तो ये 23 अप्रैल को। नेक्स्ट है, 1920-22 में असहयोग आंदोलन को नेतृत्व किसने किया था? महात्मा गांधी। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे बदरुद्दीन तैयबजी। नेक्स्ट है, भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक कौन है? तो विक्रम साराभाई। नेक्स्ट है, भारत के अपने पहले परमाणु बम का परीक्षण कब किया गया? तो 1974 में। नेक्स्ट है, रॉलेट एक्ट कब पारित किया गया? 1919। नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? 24 अप्रैल को। नेक्स्ट, भारत सरकार की निम्नलिखित में से कौन सी व्यवस्था भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश FDI को आकर्षित करने के लिए नहीं है? बताइएगा। तो यह जो है सी नहीं है इसमें। भारत सरकार ने घोषणा की उद्यमिता पाठ्यक्रम का प्रबंधन राज्य सरकार द्वारा किया जाएगा, ये नहीं है। नेक्स्ट है, बाकी है, भारत ने किस पंचवर्षीय योजना के दौरान मिश्रित अर्थव्यवस्था का विकल्प चुना? बताइए कौन सी पंचवर्षीय योजना थी? तो दूसरी पंचवर्षीय योजना। नेक्स्ट है, कौन सा शहर स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग नेटवर्क का हिस्सा नहीं है?
तो इसमें नहीं है हैदराबाद। नेक्स्ट है, वे प्रसिद्ध भारतीय महिला वकील कौन हैं जिन्होंने भारतीय दंड संहिता आईपीसी की धारा 377 के विरुद्ध कानूनी लड़ाई का नेतृत्व किया? तो ये हैं मेनका गोस्वामी और अरुंधति काटजू। नेक्स्ट है, दुनिया का सबसे व्यस्त समुद्री मार्ग कौन सा है? तो यह है उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो यह उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से क्या computer का एक घटक नहीं है? कागज नहीं है। नेक्स्ट है, द्वितीय विश्व युद्ध से प्रभावित लोगों में बच्चों और माताओं को आपातकालीन भोजन और स्वास्थ्य देखभाल प्रदान करने के लिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा कौन सी एजेंसी बनाई गई? तो ये बनाई गई थी यूनिसेफ। नेक्स्ट है, खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? किसने किया था? लास्ट प्रश्न है। तो ये किया था शौकत अली और मोहम्मद अली। नेक्स्ट है 12, जो कि 7 जनवरी 2021 को सेकंड शिफ्ट में समान विज्ञान के प्रश्नों पर चलते हैं। पहला प्रश्न है, वर्णक्रम या स्पेक्ट्रम के कौन से दो रंग इसके दोनों सिरों का निर्माण करते हैं? बताइए। तो ये है बैंगनी और लाल। नेक्स्ट है, स्वतंत्र अस्तित्व के सक्षम जीव की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो ये होती है सेल, कोशिका। नेक्स्ट है, आकाश गंगा की निकटतम स्पाइरल गैलेक्सी कौन सी है? तो यह है एंड्रोमेडा गैलेक्सी। नेक्स्ट है, एम द्रव्यमान की कोई वस्तु यू वेग से गतिमान है तो इसके संवेग को किस में व्यक्त किया जा सकता है?
तो MB हो जाएगा, संवेग बराबर MV, द्रव्यमान गुणा वेग। नेक्स्ट है, घरेलू मक्खी का जीव वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसका होता है मुस्का डोमेस्टिका। नेक्स्ट है, भट्टियों जैसे अपेक्षाकृत उच्च तापमान मापने के लिए निम्नलिखित में से किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो पायरोमीटर। नेक्स्ट है, चार तत्व सूचीबद्ध किए गए हैं जिनमें से तीन किस तरीके से समान है और एक असंगत है। असंगत का चयन कीजिए। तो इसमें सोडियम दोस्तों अलग है। नेक्स्ट है saman adhyayan के प्रश्न। नेक्स्ट है, सी प्लेन सेवा का प्रचालन करने वाला पहला प्रायद्वीप कौन सा है? तो यह अंडमान और निकोबार प्रायद्वीप। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के लागू होने के समय इसमें मूलतः कुल कितने अनुच्छेद थे? तो इसमें थे 395। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम एक महारत्न है? तो इसमें है भेल। नेक्स्ट है, पखाल वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तो ये है वारंगल। नेक्स्ट है, भारत की प्रथम रेलवे यूनिवर्सिटी कहाँ पर स्थित है? तो यह बड़ोदरा गुजरात। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन किस वर्ष शुरू किया गया? तो ये 2005 में। नेक्स्ट है, अशोक के प्राचीनतम प्राप्त अभिलेख निम्न में से किस लिपि में लिखे गए? तो कौन सी लिपि थी? तो ये थी ब्राह्मणी। नेक्स्ट है, शब्द आर्टिफिशियली इंटेलिजेंट किसने गढ़ा? तो ये है John McCarthy. Most important question है दोस्तों। नेक्स्ट है, भारत के समुद्री मार्ग का पहली बार खोज किसने किया था? तो ये किया था दोस्तों पुर्तगालियों ने। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के चरमपंथी नेता नहीं थे? तो इसमें नहीं थे सुरेंद्रनाथ बनर्जी। नेक्स्ट है, हरियाणा में भारत सरकार द्वारा किस स्थान पर नाभिकीय विद्युत संयंत्र लगाया गया है, जा रहा है? तो ये लगा रहा है कहाँ पर बताइए? तो यह है गोरखपुर। नेक्स्ट है, सेतु भारतम कार्यक्रम किस वर्ष शुरू किया गया? तो यह 2016 में। नेक्स्ट है, क्वार्टजाइट किस प्रकार का एक सेल है?
तो यह रूपांतरित सेल है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से राज्य पाकिस्तान की सीमा से सटे हुए हैं? गुजरात, पंजाब, राजस्थान, हरियाणा भर नहीं है इसमें, तो इसमें हो जाएगा ABC हो जाएगा। नेक्स्ट है, URL क्या है? तो यह एक इंटरनेट पर प्रदर्शित वेब पेज का एड्रेस। नेक्स्ट है, भारत के खिलाफत आंदोलन के बारे में क्या सही है? तो यह तुर्की सुल्तान के समर्थन में एक आंदोलन था। नेक्स्ट है, भूगोल के जनक माना जाता है। तो यह तो माने जाते हैं एरेटोस्थनीज को। नेक्स्ट है, नोबेल पुरस्कार देने वाली संस्था स्वीडिश एकेडमी किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार देती है? सबका अलग अलग क्षेत्र है, तो यह साहित्य के लिए। नेक्स्ट है, भारतमाला परियोजना किससे संबंधित है? राजमार्ग से। नेक्स्ट है, येलो वेस्ट विरोध किस देश से संबंधित है? यह फ्रांस से। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है? तो यह है ग्राफिक्स। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन चंद्रगुप्त द्वितीय के 9 रत्नों में एक हैं? तो ये बारह मिहिर। नेक्स्ट है, राज्यसभा के पहले सभापति कौन थे? तो ये थे राज्यसभा के बताना है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, क्योंकि जो उपराष्ट्रपति हैं वही तो राज्यसभा के सभापति होते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित व्यक्तियों में से कौन संतूर वाद्य यंत्र से संबंधित नहीं है? तो इसमें जो है ये नहीं है उस्ताद अमजद अली खान जी सरोद बजाते हैं। नेक्स्ट है अंतर सरकार संधि आधारित संगठन कौन कौन सा है जिसका मुख्यालय भारत में स्थित है? तो ये है ISA। Next है, ऐसा माना जाता है कि भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम में भारत सरकार द्वारा इनकोस्पार की स्थापना के साथ शुरू हुआ था। कब हुई थी इसकी स्थापना? तो ये 1962 में। नेक्स्ट है, संघ के मंत्रिपरिषद में कितने मंत्री शामिल किए जा सकते हैं? तो लोकसभा के कुल सदस्यों का 15%।
अगला सेट है 13, जो कि 8 जनवरी 2021 पहली शिफ्ट में पूछे गए प्रश्नों में पहले सामान्य विज्ञान के देखते हैं। पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन गैर संक्रामक रोग का उदाहरण है? तो यह है उच्च रक्तचाप। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसमें CFC होते हैं? तो यह है प्रशीतकों में होता है, प्रशीतकों में होता है। नेक्स्ट है, वेबसाइट द्वारा बनाई गई एक छोटी टेक्स्ट फाइल जो उस स्टेशन के लिए अस्थायी रूप से उपयोगकर्ता के कंप्यूटर में संग्रहित होती है वह क्या कहलाती है? कुकीज। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किन पौधे से रक्तचाप का उपचार किया जा सकता है? तो यह है सर्पगंधा। नेक्स्ट है, WWW के आविष्कारक कौन हैं? तो इसके हैं टिम बर्नर्स-ली। नेक्स्ट है, उस मिशन का नाम बताइए जिसमें इसरो ने सूर्य का अध्ययन करने का विचार किया है। तो यह है आदित्य L1। Next है, निम्नलिखित में से एक अम्ल और क्षार के बीच समानता है। तो यह अम्ल और क्षार को जल में मिलाने की प्रतिक्रिया ऊष्माक्षेपी होती है। नेक्स्ट है, ग्लूकोज के अणु में किसके रूप में टूटता है ग्लूकोज? तो ये पायरुविक एसिड में टूटता है। नेक्स्ट है, समान अध्ययन के प्रश्न, मात्रा के संदर्भ में विश्व की सबसे बड़ी मीठे जल की झील कौन सी है? तो ये है कौन सी? सुपीरियर झील। नेक्स्ट है, एनफील्ड राइफल्स लाने के लिए कौन उत्तरदायी है जिनमें चर्बी वाले कारतूसों का उपयोग होता था, जो 1857 का तात्कालिक कारण बना था? तो ये थे हेनरी हार्डिंग। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक आसियान देश का संस्थापक सदस्य है? मलेशिया। नेक्स्ट है, इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो यह फ्रांस में। नेक्स्ट है, हम्पी का विरूपाक्ष मंदिर किसे समर्पित है, किस देवता को? तो यह है जो भगवान शिव को समर्पित है। नेक्स्ट है, किसी भारतीय राज्य के पास ताप ऊर्जा के सर्वाधिक शक्ति उत्पादन क्षमता है, किस राज्य के पास है? तो ये है महाराष्ट्र। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस एक न्यूक्लियर रिसर्च रिएक्टर का संचालन भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा किया गया है?
तो ये है ध्रुव। नेक्स्ट है, नाट्यशास्त्र जो कि नाटकीय कला के विषय में एक प्रसिद्ध ग्रंथ है, किसने लिखा है? तो इसे लिखा है भरत मुनि। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सार्वजनिक रोजगार में समान अवसर का अधिकार प्रदान करता है? तो यह अनुच्छेद 16। नेक्स्ट है, प्रथम ICC T20 cricket विश्व कप का खिताब किस देश ने जीता था? तो ये जीता था भारत ने। ICC T20 विश्व कप पुरुष वाला है ये। भारत का दूसरा उच्च संवैधानिक पद कौन सा है? भारत का दूसरा उच्च संवैधानिक पद कौन सा है? तो यह उपराष्ट्रपति और पहले हैं राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, भारत के कौन से राज्य में कोयले के भंडार सर्वाधिक हैं? तो ये झारखंड। नेक्स्ट है, भारत में पहली यात्री रेल गाड़ी का संचालन किनके मतलब किसके किसके बीच हुआ था? तो ये हुआ था बम्बई से थाने। नेक्स्ट है, महाराष्ट्र के पारंपरिक लोक रंगमंच का नाम क्या है? तो यह है तमाशा। नेक्स्ट है, भारत में कौन सी नदी में रिवर डॉल्फिन पाई जाती है? तो यह है, बताइए, तो यह घाघरा। नेक्स्ट है, भारत में जॉन व्हील मेला एक ऐसा मेला है जहां वस्तु विनिमय प्रणाली का उपयोग अभी तक किया जाता है। यह मेला भारत के कौन से राज्य में होता है? तो यह असम में। विदेशी धरती पर फहराया जाने वाला प्रथम भारतीय ध्वज भीकाजी गामा द्वारा 1907 में कहाँ फहराया गया था? तो यह जर्मनी के शहर था एक, जर्मनी का। नेक्स्ट है, computer क्षेत्र में फोर्ट्रान किसके लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो इसका होता है फॉर्मूला ट्रांसलेशन। नेक्स्ट है, 1907 में कांग्रेस के नेतृत्व में कौन से सत्र में चरमपंथियों और नरमपंथियों का विभाजन किया गया? तो ये था सूरत अधिवेशन। नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है तो 28 फरवरी को। अगला है 14 नंबर सेट, जो कि 8 जनवरी 2021 शिफ्ट सेकंड में आने वाले समान विज्ञान के प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है, गति के 3 नियम इनमें से किसके द्वारा प्रतिपादित किए गए थे?
तो ये दिए थे न्यूटन ने। नेक्स्ट है, लिटमस विलयन से किससे प्राप्त किया जाता है? तो यह लाइकेन से प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट है, एक्सेल में कौन सी फंक्शन की एडिट मोड में जाने में मदद करती है? तो ये है F2। Next है, ग्रीन हाउस गैसों का सबसे बड़ा उत्सर्जक क्षेत्र कौन सा है? तो यह ऊर्जा। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण के लिए किस गैस की आवश्यकता होती है? Carbon dioxide. सामान्य अध्ययन के हैं। उस बौद्ध ग्रंथ का नाम बताइए जिसमें त्रिभुजों के लिए नियमों का उल्लेख है। विनय पिटक। नेक्स्ट है, संविधान में अन्य देशों से उधार लेने की विशेषताओं की आलोचना करते हुए किसने कहा संविधान के मौलिक विचारों के संदर्भ में किसी को भी कोई विशेष अधिकार नहीं? ये किसने कहा था? डॉक्टर BR Ambedkar ने। नेक्स्ट है, इनमें से किस भारतीय राज्य में पवन ऊर्जा उत्पादन में सबसे अधिक है? तो यह तमिलनाडु। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी ने राजनीति में अपने को अपना गुरु, महात्मा गांधी ने राजनीति में किसको अपना गुरु माना? राजनीतिक गुरु कौन थे उनके? तो ये थे गोपाल कृष्ण गोखले। नेक्स्ट है, भारतीय रेलवे के हाल ही में जोड़े गए 17वें जोन का नाम बताइए। तो इसका नाम क्या है? कोलकाता मेट्रो। नेक्स्ट है, भारत के पहले सफल परमाणु प्रशिक्षण का कोड नेम क्या था? जो टेस्ट हुआ था न्यूक्लियर टेस्ट, उसका कोड नाम क्या था पहले वाले को? तो इसका था स्माइलिंग बुद्धा। नेक्स्ट है, 27 अगस्त 1947 को संविधान सभा की बहस में किसने कहा मेरा मानना है कि अलग निर्वाचन क्षेत्र अल्पसंख्यकों के लिए आत्मघाती होंगे? तो ये कहा था गोविंद बल्लभ पंत ने। नेक्स्ट है, computer के जनक कौन है? तो ये है चार्ल्स बेबेज। चार्ल्स बेबेज दोस्तों, कौन से? Charles Babbage. Charles Babbage. Next है, रॉलेट एक्ट के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा एक उपाय अपनाया गया था? तो इसमें था मुकदमे के बिना कारावास। नेक्स्ट है, नोबेल पुरस्कार विजेता कैलाश सत्यार्थी इनमें से किस संगठन से जुड़े हुए थे? तो ये थे बचपन बचाओ आंदोलन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखी गई है?
तो यह है सेवा सदन। नेक्स्ट है BHEL का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका है Bharat heavy electricals limited. Next है COBOL का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका होता है common business oriented language. Next है वह क्षेत्र जहां किसान केवल सब्जियों में विशेषता रखते हैं, इस क्षेत्र की खेती क्या कहलाती है? तो ये कहलाती ट्रैक फार्मिंग। नेक्स्ट है अकुशल श्रमिकों के प्रवास का निम्नलिखित में से क्या कारण है? तो यह है निर्धनता। नेक्स्ट है 1920 में किस आंदोलन को असहयोग आंदोलन के साथ जोड़ा गया था? खिलाफत आंदोलन। नेक्स्ट है विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है? तो यह है ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग। नेक्स्ट है असम में सबसे पहला तेल का कुआं कहाँ पर खोला गया? तो यह खोदा गया था डिगबोई असम में। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस धरोहर स्थल में वास्तुकला की द्रवण स्थापत्य शैली है? तो यह है हम्पी। नेक्स्ट है किस स्थान को नर्सरी ऑफ बंगाल आर्मी कहा जाता है? तो ये है अवध। नेक्स्ट है भारत में किस राज्य में उर्वरक की सबसे अधिक खपत होती है प्रति हेक्टेयर किलोग्राम में? ये रहे उसके ऑप्शन। तो यह है पंजाब। आंसर क्या होगा उसका? पंजाब। नेक्स्ट है 1920 के दशक में झांसी में सतार नदी के पास किस प्रसिद्ध क्रांतिकारी ने पंडित हरिशंकर ब्रह्मचारी उपनाम का इस्तेमाल करते हुए शिविर स्थापित किया था? ये कौन थे? तो ये थे चंद्रशेखर आजाद। अगला है 15 नंबर सेट, जो कि 9 जनवरी 2021 पहली शिफ्ट में सामान्य विज्ञान के प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों के जो है ऊर्ध्वाधर स्तंभों में जो है विन्यासित किया गया है, कितने हैं यह ऊर्ध्वाधर स्तंभ? तो यह जो है 18 है दोस्तों। नेक्स्ट है तारे रात को आसमान में क्यों टिमटिमाते हैं? तो यह जो है अपवर्तन के कारण होता है ऐसा, नक्षत्र प्रकाश के वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण। नेक्स्ट है राइबोसोम किसके बने होते हैं?
प्रोटीन के। नेक्स्ट है, श्वसन प्रक्रिया में ग्लूकोज जैसे जटिल कार्बनिक यौगिक ऊर्जा प्रदान करने के लिए किस रूप में टूट जाते हैं? तो ये ATP के रूप में। नेक्स्ट है, दंत चिकित्सकों द्वारा मरीज के दंत के बड़े प्रतिबिंब देखने के लिए किस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है? अवतल दर्पण। नेक्स्ट है, पृथ्वी को सूर्य की पराबैंगनी विकिरण से कौन सुरक्षित रखता है? ओजोन। नेक्स्ट है, saman adhyayan के उस स्मारक का नाम बताइए जो एक पुरातात्विक स्थल के सफल जीर्णोद्धार और संरक्षण का परिणाम है। सांची का स्तूप। नेक्स्ट है, इनमें से किस सार्वजनिक क्षेत्र उद्यम को महारत्न का दर्जा प्राप्त है? तो ये है oil India corporation limited. Next है, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का छठा सबसे बड़ा देश कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट है, पेरिस स्थित international institute of education planning संयुक्त राष्ट्र के किस संगठन का अंग है? तो यह है यूनेस्को का। नेक्स्ट है, चिपको आंदोलन की तरह निम्नलिखित में से किस का लक्ष्य उत्तर कन्नड़ जिले में वनों की रक्षा करना था? तो इसका था एपिको आंदोलन का। नेक्स्ट है, भारत के वन जीव संरक्षण अधिनियम 1972 में कितनी अनुसूचियां हैं? तो इसमें 5। नेक्स्ट है, सैनिक विद्रोह के दौरान गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड कैनन। नेक्स्ट है, किस नदी के विस्तार क्षेत्र को राष्ट्रीय राजमार्ग 2 कहा जाता है? तो यह ब्रह्मपुत्र नदी। नेक्स्ट है, ब्राह्मणी और खरोष्टी लिपियों को व्याख्यायित किया जिनका उपयोग पहले के शिलालेखों के लेखन में किया जाता था, कौन है ऐसे विद्वान? तो ये हैं जेम्स प्रिंसेप। नेक्स्ट है, इनमें से कौन एक संचार प्रोटोकॉल है? HTTP। Next है, निम्नलिखित में से किन नेताओं ने ताशकंद समझौते पर हस्ताक्षर किए थे? तो ये हैं लाल बहादुर शास्त्री और अयूब खां। नेक्स्ट है, किसी भी कंप्यूटर सिस्टम का मस्तिष्क किसे कहते हैं? तो इसे बोलते हैं CPU।
नेक्स्ट है, GATT का उत्तराधिकारी संगठन कौन सा है? तो ये है WTO, World Trade Organization. Next है, स्वतंत्रता के बाद दूसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान जर्मनी के सहयोग से किस इस्पात संयंत्र की स्थापना की गई थी? तो यह है राउरकेला इस्पात संयंत्र। नेक्स्ट है, जनसांख्यिकी संक्रमण को निम्न में से किसके रूप में वर्णित किया जा सकता है? तो यह किया जा सकता है एक समय के बाद समाज की संख्या वो जनसंख्या में परिवर्तन की एक प्रक्रिया है, यह सब परिभाषित किया जा सकता है। नेक्स्ट है, सूचना और संचार प्रौद्योगिकी ICT जो अभी RMSA के अधीन एकीकृत है को किस वर्ष लॉन्च किया गया था? तो यह है 2004 में। नेक्स्ट है, ओपेक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो यह है वियना। नेक्स्ट है, भारत की पहली मानव चालित अंतरिक्ष उड़ान का नाम क्या था, क्या है? अभी गया नहीं है। तो यह है गगनयान। नेक्स्ट है, कृत्रिम उर्वरक पहली बार किस शताब्दी में निर्मित किए गए थे? तो यह है 19वीं सदी। नेक्स्ट है, politics of jugaad the coalition handbook के लेखक कौन हैं? तो उस पुस्तक के लेखक हैं Saba Naqvi. The politics of jugaad के लेखक हैं सबा नकवी। नेक्स्ट है, इनमें से भारत के किस वायसराय ने निर्वाचित स्थानीय सरकारी निकायों के सृजन की पहल की थी? तो ये थे लॉर्ड रिपन। इसके बाद है 16 नंबर, जो कि 9 जनवरी 2021 को सेकंड शिफ्ट के प्रश्नों पर देखते हैं, चलते हैं। तो यह IBM द्वारा विकसित किया गया। नेक्स्ट है, एक वयस्क मानव शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो यह है 206। नेक्स्ट है, GSLV का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका होता है geosynchronous satellite launch vehicle. Next है, इस ब्रह्मांड में मौजूद प्रत्येक वस्तु जो पदार्थ से निर्मित है उसे वैज्ञानिकों ने क्या नाम दिया?
तो ये द्रव्य, मैटर। नेक्स्ट है, OCR का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका पूर्ण रूप क्या है OCR का? तो इसका होता है ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन। नेक्स्ट है, किस प्रकार के कोयले में कार्बन की प्रतिशत मात्रा सर्वाधिक होती है? तो ये एंथ्रासाइड। नेक्स्ट है, छुई मुई पौधे का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसका वैज्ञानिक नाम है मिमोसा पुडिका। नेक्स्ट है, मादा एनाफिलीज मच्छर इनमें से किस रोग का वाहक है? तो यह मलेरिया। नेक्स्ट है, saman adhyayan के केंद्र शासित प्रदेश दादर और नागर हवेली से होकर प्रभावित होने वाली प्रमुख नदी कौन सी है? तो यह है दमन गंगा। नेक्स्ट है, 1857 में अंग्रेजों ने मुगल वंश के अंतिम शासक को सत्ता से बर्खास्त किया था, कौन थे? तो बहादुर शाह जफर। नेक्स्ट है, भारतीय और यूरोपीय शैली को एकीकृत करके मुंबई में ताजमहल पैलेस होटल का निर्माण कराया था किसने? तो ये है जमशेदजी टाटा ने। नेक्स्ट है, दिल्ली मेट्रो के पहले कॉरिडोर का उद्घाटन किसने किया था? अटल बिहारी वाजपेयी ने। नेक्स्ट है, निम्न इनमें से कौन भारत के एक राज्य के मुख्यमंत्री होने के साथ साथ एक सुप्रतिष्ठित आयोग के अध्यक्ष भी थे? तो ये हैं बिंदेश्वर प्रसाद मंडल। नेक्स्ट है, आर्थिक विकास का एक अच्छा संकेतक में निरंतर वृद्धि है, मतलब किसके वृद्धि से आर्थिक विकास एक अच्छा संकेतक माना जा सकता है? तो ये है GDP। Next है, पुलवामा में आतंकवादी हमला कब हुआ था? तो 2019 में। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के अनुसार संघ के रक्षा बलों का प्रमुख कौन होता है? तो ये होता है राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो ये प्रतिभा पाटिल। नेक्स्ट है, भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो यह कर्नाटक। नेक्स्ट है, भारत में श्वेत क्रांति मूलतः किस राज्य से शुरू हुई थी?
बताइए। जो है गुजरात से प्रारंभ हुई थी। नेक्स्ट है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के एक हिस्से के रूप में बालिकाओं के लिए विशेष रूप से लॉन्च किए गए बैंक खाते का नाम क्या है? तो इसका नाम है सुकन्या समृद्धि योजना। नेक्स्ट है, सन 1944 में भारत के बड़े उद्योगपतियों ने एकजुट होकर स्वतंत्रता मिलने के बाद देश में नियोजित अर्थव्यवस्था की स्थापना के लिए एक संयुक्त प्रस्ताव का मसौदा तैयार किया था। उस मसौदे को किस नाम से जाना जाता है? तो यह है Bombay plan, the Bombay plan. Next है, कौन सी वो हिंसक घटना के बाद गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन वापस लिया गया था? तो ये था चौरी चौरा कांड हो गया था। नेक्स्ट है, भारत का पहला संरक्षित वन कौन सा है? कौन सा है? भारत का पहला संरक्षित वन कौन सा है? तो इसका जो है करेक्ट आंसर किताब के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान लगा रहा है और मेरे अकॉर्डिंग है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान है। यही इसका करेक्ट आंसर है। देख लेना आप, थोड़ा गूगल में सर्च कर लेना। नेक्स्ट प्रश्न है, 1945 में यूएन को लीग ऑफ नेशन से उत्तराधिकारी के रूप में स्थापित किया गया था। तो यह है द्वितीय विश्व युद्ध के तुरंत बाद। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक तमिलनाडु में नहीं है? तो ये नहीं है वेकल किला नहीं है। नेक्स्ट है, नमक आंदोलन कम से कम 3 कारणों से उल्लेखनीय था। निम्नलिखित में से कौन सा इनमें से एक नहीं था? तो इसमें जो है भारत की युवा आबादी स्कूलों में जाने लगी, ये कारण नहीं था। नेक्स्ट है, कौन से देश OPEC का सदस्य नहीं है? तो इसमें केन्या नहीं है। नेक्स्ट है, किस सिख गुरु के निमंत्रण पर सूफी संत हजरत मियां मीर ने अमृतसर में स्वर्ण मंदिर श्री हरमंदिर साहिब की आधारशिला रखी थी? तो ये थे गुरु अर्जुन देव। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का कौन सा राज्य पहले रूस का भाग था?
तो यह है अलास्का। नेक्स्ट है, विशाल गिलहरी किस राज्य की राजकीय पशु है? तो यह है महाराष्ट्र। नेक्स्ट है, अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय मूल की प्रथम महिला कौन थी? तो यह है कल्पना चावला। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी 1973 में भारत में बाघों की आबादी को व्यवहार्य स्तर पर बनाए रखने के लिए भारत सरकार द्वारा संचालित योजना है? तो ये था प्रोजेक्ट टाइगर। नेक्स्ट था the God of the small things उपन्यास किसने लिखा है? तो इसके हैं अरुंधति रॉय। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने स्वदेशी आंदोलन के माध्यम से औपनिवेशिक शासन के लिए एक उदारवादी क्रमिक और प्रेरक दृष्टिकोण की वकालत की थी? तो यह है गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले। नेक्स्ट है, 1 किलोबाइट में कितने बाइट होते हैं? तो 1024। अगला है सेट 17, जो कि 10 जनवरी 2021 को हुआ था एग्जाम। चलिए चलते हैं समान विज्ञान पर। तो पहला प्रश्न है, समान डेटा प्रकार के संलग्न डेटा के एक सेट को क्या कहा जाता है? तो इसे बोलते हैं एरे। नेक्स्ट है, वह पोर्ट जो डिजिटल उपकरणों में से डेटा स्थानांतरण के लिए एक प्रोटोकॉल है किस रूप में जाना जाता है? तो इसे बोलते हैं USB port. Next है, सीसा और टिन की मिश्रित धातु को क्या कहते हैं? इसे बोलते हैं सोल्डर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए किया जाता है? तो बैरोमीटर। नेक्स्ट आता है कि नाइट्रोजन यौगिकीकरण के माध्यम से मृदा की प्राकृतिक उर्वरता बढ़ाने वाली फसलें कहलाती हैं। कौन सी कहलाती हैं? ये बोलते हैं फलीदार फसलें, फलीदार। हमारी जिह्वा में कौन सा अभिग्राही स्थित होता है? तो ये होता है रस संवेदी। नेक्स्ट आता है, प्रत्येक वृक्क में बड़ी संख्या में निस्पंदन इकाइयाँ होती हैं, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें बोलते हैं नेफ्रॉन्स।
नेक्स्ट आता है, पेशी कोशिका में ऑक्सीजन की कमी होने पर पाइरुवेट विभाजित होकर किस में परिवर्तित होता है? तो ये लैक्टिक एसिड और ऊर्जा निकलती है इससे। नेक्स्ट है, मानव शरीर की सबसे बड़ी धमनी कौन सी है? तो ये होता है महाधमनी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कलपक्कम में परमाणु अनुसंधान हेतु स्थापित अनुसंधान रिएक्टर है? तो यह है कामिनी। नेक्स्ट है, हृदय का जो संबंध कार्डियोलॉजी से है वही संबंध वृक्क का किससे है? तो ये रहे ऑप्शन आपके, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नेफ्रोलॉजी। नेक्स्ट आता है saman adhyayan के प्रश्न। saman adhyayan के प्रश्न, पहला प्रश्न है, सरकार के कुल व्यय और ऋण को छोड़कर कुल प्राप्तियों के बीच के अंतर को क्या कहते हैं? तो इसे बोलते हैं राजकोषीय घाटा। नेक्स्ट है, अर्धशुष्क जलवायु परिस्थितियों और अपकृष्ट मिट्टी में उगाई जाने वाली वह फसल जो खाद्य तेल के साथ साथ चारे की फसल भी है, निम्न में से क्या है? तो यह है मक्का। नेक्स्ट है, भारत 1972 में अपना परिचालन प्रारंभ करने वाले बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना किस देश की सहायता से की गई थी? तो ये की गई थी रूस की सहायता से, USSR। Next है, न्यूयॉर्क के आइकॉनिक मेडिसन स्क्वायर गार्डन में कुश्ती करने वाले या वाली प्रथम भारतीय पहलवान कौन बने या बनी? तो यह है बजरंग पुनिया। नेक्स्ट है, क्षेत्रीय हवाई संपर्क को सस्ता और सुविधाजनक बनाने के लिए संचालित योजना का नाम क्या है? तो यह है उड़ान। नेक्स्ट है, नीति आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो यह है नरेंद्र मोदी। नेक्स्ट है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का सृजन किस वर्ष में किया था? तो ये था 1957 में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने संथाल विद्रोह और 1857 के विद्रोह के दौरान अंग्रेजों की सहायता की थी? तो यह महाराजा मेहताब चंद्र। नेक्स्ट है, अंतरिक्ष अनुसंधान के लिए भारतीय राष्ट्रीय समिति का गठन कब किया गया? तो ये किया गया था 1962 में। नेक्स्ट आता है, लोकप्रिय काल्पनिक उपन्यास चंद्रकांता की रचना किसने की थी? तो यह है देवकी नंदन खत्री। नेक्स्ट है, नवंबर 1944 में सांप्रदायिक समस्याओं पर गांधी जिन्ना चर्चा विफल होने के बाद एक न्यायिक ढांचे में सांप्रदायिक समस्या की जांच करने के लिए गैर पक्षीय सम्मेलन की स्थायी समिति द्वारा कौन सी समिति नियुक्त की गई?
तो ये था सप्रू समिति। नेक्स्ट है इकोनॉमी ऑफ परमानेंस के लेखक कौन हैं? इकोनॉमी ऑफ परमानेंस के लेखक कौन हैं? तो ये हैं, तो इसके लेखक हैं जेसी कुमारप्पा। नेक्स्ट है द्वितीय पंचवर्षीय योजना की रूपरेखा किसने तैयार की थी? तो ये की थी पीसी महालनोबिस। नेक्स्ट है पृथ्वी शिखर सम्मेलन के रूप में किसे जाना जाता है? तो ये है रियो शिखर सम्मेलन। नेक्स्ट है ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा किस वर्ष में स्थायी बंदोबस्त को अमल में लाया गया था? तो ये लाया गया था 1793। नेक्स्ट है 1972 का शिमला समझौता इंदिरा गांधी और किनके बीच हस्ताक्षर किए गए थे? तो यह जुल्फिकार अली भुट्टो। नेक्स्ट है 9 भारतीय भाषाओं की एकीकृत लिपि है जिसे एक समान भारतीय लिपि के रूप में प्रस्तावित किया जा सकता है, वह लिपि कौन सी है? तो यह है भारतीय। नेक्स्ट, कामाख्या मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो यह जो है असम में स्थित है। नेक्स्ट है मुगल कालीन प्रसिद्ध गायक तानसेन किस भारतीय संगीत शैली से संबंध रखते थे? तो ये इनकी शैली थी ध्रुपद। नेक्स्ट है क्लब ऑफ रोम के द्वारा the limits to growth का प्रकाशन कब किया गया था? क्लब ऑफ रोम द्वारा the limits to growth का प्रकाशन कब शुरू किया गया था? तो ये 1972 में। नेक्स्ट है भूमि का वह भौतिक विस्तार जिस पर फसल बोई और काटी जानी है उसे निम्नलिखित में से किस फसल से जाना जाता है? तो ये है कुल बीजारोपित भूमि। नेक्स्ट है खाद्य पदार्थ, वस्त्र जैसे उत्पाद एवं मनोरंजन जैसी सेवाओं को उनके अंतिम उपभोक्ताओं द्वारा खरीदे जाने पर उन्हें क्या कहते हैं?
तो ये कहलाता उपभोग वस्तुएं। नेक्स्ट है, 1932 का पूना पैक्ट समझौता महात्मा गांधी और इनमें से किस नेता के बीच हस्ताक्षरित किया गया था? तो ये थे डॉक्टर BR Ambedkar. Next है, बारली लोक चित्रकारी किस राज्य की लोक कला है? बारली कहाँ की है? तो ये है महाराष्ट्र की। सेट नंबर 18 देखते हैं जो कि 10 जनवरी को हुआ था सेकंड शिफ्ट में समान विज्ञान के प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, फूड पॉइजनिंग होने की सबसे अधिक संभावना होती है कब? तो इसका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा सूक्ष्म जीवों द्वारा खराब किए गए भोजन को खाने से। नेक्स्ट है, कोबॉल का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका पूर्ण रूप है common business oriental language. Next है, दो या दो से अधिक पदार्थ का एक समांग मिश्रण होता है विलयन। नेक्स्ट है, पौधों को 5 समूहों में बांटा जाता है, इनमें से कौन एक नहीं है? तो इसमें प्रोटोकोइड्स कोडेटा नहीं है, प्रोटोकोडेटा नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है, यदि बिल गेट्स की बात मानी जाती तो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम को किस नाम से जारी करने की योजना थी? इंटरफेस। नेक्स्ट है, ये तो मिनी माता होना चाहिए था शायद, मिना माता कन्वेंशन को किस भारी धातु के उत्सर्जन पर ध्यान दिलाने के लिए 2013 में जापान में आयोजित किया गया था? मिनी माता किससे होता है, किस मतलब धातु से? तो ये होता है पारा से। नेक्स्ट है, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो इसकी खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। नेक्स्ट आता है, स्थानीय प्रजातियां पौधे और पशुओं की वे प्रजातियां हैं जो, एक विशेष क्षेत्र में पाई जाती हैं। नेक्स्ट है, भारतीय नाभिकीय कार्यक्रम के जनक कौन हैं? तो ये हैं होमी भाभा, डॉक्टर होमी भाभा। saman adhyayan के प्रश्नों को देखते हैं। तो 10वां प्रश्न है, कौन सा सरकारी संगठन भारतीय प्रतिभूति बाजार में सक्रिय सभी निवेशकों का प्रमुख नियामक है? तो ये है सेबी। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री जनधन योजना की शुरुआत किसने की थी? नरेंद्र मोदी। नेक्स्ट है, प्राचीन समय में किसी व्यक्ति को वस्तु के साथ तोला जाता था और उसी भार मात्रा के समान उस वस्तु को दान कर दिया जाता था। इस प्रथा को क्या कहा जाता था? तुलाभार। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी बात मार्च 1931 में हस्ताक्षरित गांधी इरविन समझौते में उल्लेखित थी? तो इसमें कौन सी उल्लेखित थी? तो इसमें उल्लेखित थी सविनय अवज्ञा आंदोलन वापस लिया जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार और नेपाल के मिथिला क्षेत्र में किस भारतीय कला रूप का प्रचलन है? तो यह है मधुबनी पेंटिंग है वहाँ की फेमस। नेक्स्ट है, 2020 में इंडियन प्रीमियर लीग का कौन सा संस्करण खेला गया था? ये तो बन जाएगा आप सबसे 13वां संस्करण। नेक्स्ट है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा किस राज्य में स्थित है? तो यह आंध्र प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान भारत में नहीं है? तो संदूर राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से क्या असहयोग और खिलाफत आंदोलन का परिणाम था? निष्कर्ष क्या निकला था इसका बताइए। तो मजदूर वर्ग कई छोटे बड़े शहरों में हड़ताल पर चला गया था। नेक्स्ट है, किस नवरत्न कंपनी को सामान्यतया विजाग स्टील के नाम से जाना जाता है? किस महारत्न कंपनी को सामान्यतः विजाग स्टील के नाम से जाना जाता है? तो यह है राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड। नेक्स्ट है, भारत और पाकिस्तान के बीच 1960 में हुई सिंधु जल संधि पर किस शहर में हस्ताक्षर किए गए?
तो यह है कराची। कहाँ पर हुआ था? कराची। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक नहीं है? तो इसमें नहीं है सफदरगंज का मकबरा नहीं है यहाँ पर, ठीक है। तो नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अफ्रीका में नहीं है? अमेजन। नेक्स्ट है, कौन जल पट्टिका भारत और श्रीलंका को अलग करती है? तो ये है पाक जल डमरू मध्य। नेक्स्ट है, शब्द ब्रेग्जिट की खोज किसने की थी? तो ये है, इसकी खोज की थी जेरार्ड वेटन। नेक्स्ट है, आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक किसे माना जाता है? तो आधुनिक अर्थशास्त्र के जनक हैं वो हैं एडम स्मिथ, ठीक है। सॉरी, इसका मुझे रॉन्ग लग रहा है, इसका है एडम स्मिथ, सही है। कौन है? Adam Smith. दोस्तों थोड़ा 24वां प्रश्न देख लीजिएगा। तो प्रश्न है, शब्द ब्रेग्जिट की खोज किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर आपका फर्स्ट वाला हो जाएगा, पीटर वाइल्डलिंग ने की थी। पीटर वाइल्डलिंग ने खोज की थी। थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया था मैं। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे भारतीय स्वतंत्रता के पहले युद्ध के तौर पर जाना गया था? तो ये था 1857 का विद्रोह। नेक्स्ट है, किस देश में दुनिया का सबसे लंबा लिखित संविधान है? तो वो देश है भारत। कौन सा देश है ऐसा? वो है भारत। नेक्स्ट है, इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाली पहली महिला कौन थी? किस देश की थी, क्या थी वो? तो यह एक अमेरिकी थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना 1757 में प्लासी की लड़ाई में अंग्रेजों की जीत के बाद घटी? तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापार का विस्तार हुआ था उस टाइम। नेक्स्ट है, वर्ल्ड वाइड वेब में पंजीकृत पहला डोमेन नाम क्या था? तो यह था www.symbols.com, symbolex .com। Next है लास्ट, निम्नलिखित में से किसने स्वदेशी आंदोलन के माध्यम से औपनिवेशिक शासन के उग्रवादी विरोध की वकालत नहीं की? तो गोपाल कृष्ण गोखले जी नहीं किए थे। सेट नंबर 19 को देखते हैं जो कि 11 जनवरी 2021 को पहली शिफ्ट में हुआ था। पहला प्रश्न है, आधुनिक विद्युत जनरेटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो विद्युत चुम्बकीय प्रेरण पर। नेक्स्ट है, गन्ने के पौधे को रासायनिक ऊर्जा में बदलने वाले प्रभाजी परिवर्तकों में से एक है, तो यह सूर्य का प्रकाश। नेक्स्ट है, सहसंयोजक बंध दो परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉन की साझेदारी के परिणाम स्वरूप निर्मित होते हैं ताकि दोनों पूरी तरह से भरे हुए कोश को प्राप्त कर सकें, अपनी अष्टक संरचना प्राप्त कर सकते, अपनी बाह्यतम कोश प्राप्त कर सकें। नेक्स्ट है, आंखों की फोकस दूरी को समायोजित कर निकट और दूर की वस्तुओं को पर केंद्रित करने की क्षमता को आंख की क्या कहते हैं? तो इसे बोलते हैं समंजन कहा जाता है, क्षमता बोलते हैं वैसे तो। किसानों की त्वचा को कीटनाशकों के प्रभाव से बचाने के लिए क्या किसके द्वारा, मतलब किसका यूज के द्वारा एक ट्रॉपिकल जेल विकसित किया गया है? तो ये है स्टेम सेल विज्ञान और पुनर्योजी चिकित्सा संस्थान। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एकल चिप आधारित उपकरण है जो अपने आप में एक पूर्ण प्रोसेसर है और अंकगणित और तार्किक संचालन करने में सक्षम है? तो यह है माइक्रो प्रोसेसर। नेक्स्ट है, मिट्टी का तेल लालटेन की बत्ती में इनमें से किस गुण के कारण ऊपर चढ़ जाता है? तो यह है केशिकात्व के कारण। नेक्स्ट है, रक्त एक कैसा ऊतक है? यह एक तरल संयोजी ऊतक है। नेक्स्ट है, समान अध्ययन के प्रश्न। प्रश्न है, गीतात्मक कविता my mother eight 66, गीतात्मक Kavita my mother eight 66 किसने लिखी है? इसके ऑप्शन ऑप्शन है कमला दास। सीधा आंसर बता रहा हूँ आपका, कमला दास है इसका answer, Kamala Das. My mother at 60 year किसकी है? कमला दास। नेक्स्ट है, इनमें से किसे भारतीय सिनेमा के जनक के रूप में जाना जाता है? तो दादा साहब फाल्के। नेक्स्ट है, अंतर्राज्य विवादों में समन्वय के लिए भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत एक अंतर्राज्य परिषद का गठन किया गया? किस अनुच्छेद के थ्रू? अनुच्छेद 263। नेक्स्ट है, 1992 में ब्राजील में आयोजित हुई United Nations Conference on Environment and Development UNCED को किस नाम से जाना जाता है? तो ये है रियो डी जेनेरियो। नेक्स्ट है, अर्थ सम्मेलन पृथ्वी शिखर सम्मेलन। नेक्स्ट है, यूएन के 8वें महासचिव बान की मून मूलतः कहाँ के निवासी हैं? तो ये दक्षिण कोरिया के हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने टिप्पणी की थी कि दक्षिण अफ्रीका ने महात्मा गांधी को बनाया? तो ये हैं चंद्रन क्या है इनका नाम, देवनेसन, चंद्रन देवनेसन ने कहा था ऐसा। नेक्स्ट है, भारत में किंग जॉर्ज पंचम और क्वीन मैरी के स्वागत के लिए 1911 में गेटवे ऑफ इंडिया को पारंपरिक किस शैली में बनाया गया था? तो यह था इंडो सारसेनिक शैली। नेक्स्ट है, गुजरात स्थित जूनागढ़ की गिरनार पहाड़ियाँ आमों की किस किस्म के लिए प्रसिद्ध हैं? तो यह जो है केसर आम पाया जाता है यहाँ पर। नेक्स्ट है, थोड़ा सा इसका देख लीजिए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी ई शॉपिंग वेबसाइट नहीं है? तो इसमें ई शॉपिंग वेबसाइट नहीं है तो www.twitter.com नहीं है। नेक्स्ट है, एक अलग संकाय के रूप में मैक्रो इकोनॉमिक्स के संस्थापक जनक के रूप में किसे जाना जाता है? मैक्रो इकोनॉमिक्स के संस्थापक के रूप में, जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो जॉन मेनार्ड कीन्स। नेक्स्ट है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब शुरू हुआ था?
तो ये था नवंबर 1930 में। नेक्स्ट है, भारत में परमाणु ऊर्जा की गतिविधियों की निगरानी के लिए परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना कब की गई थी? अगस्त 1948। नेक्स्ट है, लखनऊ कढ़ाई की किस पारंपरिक कला के लिए प्रसिद्ध है? तो यहाँ पर है चिकनकारी के लिए फेमस। भारत रत्न पुरस्कार के प्रथम प्राप्तकर्ता और स्वतंत्र पार्टी के संस्थापक कौन हैं? राजगोपालाचारी। नेक्स्ट है, दुनिया के बाकी देशों के साथ किसी एक देश के लेन देन को संक्षेप में बताने वाले खातों के समूह को क्या कहते हैं? तो यह है भुगतान शेष। नेक्स्ट है, बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला प्लासी की लड़ाई में किस वर्ष हारे थे? 1757। नेक्स्ट है, 1929 में महामंदी इनमें से किस क्षेत्र में शुरू हुई थी? उत्तरी अमेरिका। नेक्स्ट है, सहायक गठबंधन 1798 में किसके द्वारा तैयार एक गैर हस्तक्षेप नीति थी? तो यह लॉर्ड वेलेजली। नेक्स्ट है, भारत में निम्नलिखित में से किस पहाड़ी को ब्लू माउंटेन के रूप में जाना जाता है? तो नीलगिरी। नेक्स्ट है, वर्ष किस में राष्ट्रीयकरण के बाद इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का नाम बदलकर भारतीय स्टेट बैंक कर दिया गया था? तो 1955 में। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड राज्यों का गठन कब हुआ? 2000 में, तीनों का। इसके बाद है, राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम को कब पेश किया गया था? 2003 में। नेक्स्ट है, अर्थशास्त्र के संदर्भ में SLR का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका है statutory liquidity ratio. Next test series पर चलते हैं, देखते हैं 20, जो कि 11 जनवरी को सेकंड शिफ्ट में आए हुए प्रश्न।
पहला प्रश्न है, मैग्नीशियम के लिए प्रयुक्त प्रतीक क्या है? तो मैग्नीशियम के लिए कौन सा है? Mg। Next है, प्रत्येक तत्व का एक नाम और क्या होता है? तो उसका एक अद्वितीय रासायनिक प्रतीक होता है। विटीकल्चर किससे संबंधित है? तो ये अंगूर की खेती से है। नेक्स्ट है, PSLV का पूर्ण रूप क्या है? तो polar satellite launch vehicle. Next है, एडीज मच्छर इनमें से किसका वाहक है? डेंगू का। नेक्स्ट है, रेगिस्तान में यात्रियों को अक्सर पानी फैले होने का दृष्टि भ्रम होता है, जहां वास्तव में कुछ नहीं होता, इसे क्या कहा जाता है? इसे बोलते हैं मृगमरीचिका। नेक्स्ट है, समान अध्ययन के प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा मरुस्थल भारत में स्थित नहीं है? सिंधु घाटी का मरुस्थल। नेक्स्ट है, विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनता है 17 जून को। नेक्स्ट है, एप्पल कंप्यूटर के सह संस्थापक कौन हैं? Steve Jobs. Next है, दिसंबर 1929 में लाहौर में आयोजित कांग्रेस की वार्षिक अधिवेशन इनमें से किस वजह से महत्वपूर्ण था? तो पूर्ण स्वराज के प्रति प्रतिबद्धता के कारण। नेक्स्ट है, शाहजहां की बेटी शाहजहानाबाद में स्थापित नई राजधानी की कई वास्तुशिल्प परियोजनाओं में भाग लिया था, उसका नाम क्या था शाहजहां की बेटी का? ऑप्शन में चलिए चलता हूँ आपको। तो ये था जहां आरा। नेक्स्ट है, एशिया का सबसे बड़ा उद्यान इंदिरा गांधी मेमोरियल टूलिप उद्यान किस शहर में स्थित है? श्रीनगर में स्थित है यह। नेक्स्ट है, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र का पूर्व नाम क्या था?
तो ये है परमाणु ऊर्जा प्रतिष्ठान ट्राम्बे। नेक्स्ट है, इसके और ऑप्शन तो ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस कंपनी ने 2005 में व्यक्तिगत कंप्यूटर बनाना बंद कर दिया? तो IBM नहीं बना रही है अब। नेक्स्ट है, फोर्टन का पूर्ण रूप क्या है? तो फॉर्मूला ट्रांसलेशन। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में 5 स्थायी और 10 अस्थायी हैं। नेक्स्ट है, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो जिनेवा, स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट है, सर्व शिक्षा अभियान भारत सरकार का एक प्रमुख कार्यक्रम है जिसके तहत कितने वर्ष की मतलब कितने कितने वर्ष की आयु वर्ग के बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान किए जाने को उनका मौलिक अधिकार घोषित किया है? तो ये था 6 से 14 वर्ष। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा 1853 में अंग्रेज द्वारा भारत के लिए किए गए सबसे महत्वपूर्ण योगदानों में से एक है जिसमें लोगों को लंबी दूरी की यात्रा करने में सक्षम बनाया? रेल मार्ग। नेक्स्ट है, व्हाइट टाइगर उपन्यास के लेखक कौन हैं? तो इसके हैं अरविंद अडिग। नेक्स्ट है, प्रथम पंचवर्षीय योजना भारत सरकार ने देश की अर्थव्यवस्था को गरीबी के चक्र से बाहर निकालने के प्रयास से कब प्रारंभ की थी? तो ये प्रारंभ हुई थी 1951 से 56, 51 से 56। नेक्स्ट है, संसदीय प्रणाली में राष्ट्रपति द्वारा विधायी, न्यायिक एवं आपातकालीन शक्तियों का उपयोग वास्तव में किसकी सलाह पर किया जाता है? मंत्री परिषद की सलाह पर। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के इनमें से किस अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रगान गाया गया था? तो यह है 1911 के कलकत्ता अधिवेशन। नेक्स्ट है, गांधी जी का किसके खिलाफ मतलब के खिलाफ अभियान प्रेस पर ब्रिटिश सेंसरशिप और पेशी के बिना नज़रबंदी के जवाब में था? तो कौन सा ऐसा था? Rowlatt Act.
नेक्स्ट है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनता है 5 जून को। नेक्स्ट है, कौन सा विटामिन रक्त का थक्का जमाने के लिए आवश्यक प्रोटीन और कैल्शियम को सक्रिय करता है? तो विटामिन के। नेक्स्ट है, अधिक ऊंचाइयों वाले क्षेत्रों में बर्फ की सफाई निम्न में से किसके द्वारा की जा सकती है? तो ये करता है सीमा सड़क संगठन। नेक्स्ट है, वह प्रक्रिया जिसके तहत किसान अपनी भूमि पर वाणिज्यिक और गैर वाणिज्यिक उद्देश्यों के लिए वृक्ष उगाते हैं, क्या कहते हैं उसे, क्या बोलते हैं उसे? तो ये है कृषि वानिकी। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी संस्था भारत में बीमा उद्योग को विनियमित करने, बढ़ावा देने और उसका क्रमिक विकास सुनिश्चित करने के लिए जिम्मेदार है? तो ये है इरडा। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा विमुद्रीकरण की घोषणा कब की गई थी? तो ये की गई थी 8 नवंबर 2016 को। नेक्स्ट है, भारत में चाय और कॉफ़ी की फसलों की किस श्रेणी में आती है? तो ये आती है, इसमें आंसर गलत दिया गया है और ये नकदी फसल है। किताब के अकॉर्डिंग बता रहा है कि वृक्षारोपित फसलें। नेक्स्ट है, एक समाज सुधारक के रूप में गांधी जी का मानना था कि भारतीयों को सामाजिक बुराइयों से छुटकारा पाना चाहिए। निम्नलिखित में से किस में से कौन सी सामाजिक बुराई नहीं है? तो यह मुद्रास्फीति अलग है। ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर मध्य प्रदेश में नहीं है? तो रायपुर नहीं है, स्थित है, छत्तीसगढ़ में है। नेक्स्ट है, सरकार का वह अंग कौन सा है जो मुख्य रूप से कार्यान्वयन और प्रशासन संबंधी कार्यों का निर्वहन करता है? तो वह कौन सा है? कार्यपालिका। नेक्स्ट है 21 नंबर, जो कि 12 जनवरी को पहली शिफ्ट में आए हुए प्रश्न है। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या नाभिकीय ऊर्जा उत्पादन का प्रमुख खतरा है?
तो इसका आंसर हो जाएगा भंडारण और प्रकीर्णन। नेक्स्ट है, शर्करा को अल्कोहल में परिवर्तित करने की प्रक्रिया निम्नलिखित में से क्या कहलाती है? किण्वन। नेक्स्ट है, छोटी आंत के आंतरिक दीवारों पर अंगुली नुमा संरचना पाई जाती है, ये क्या कहलाती है? तो ये बिली कहलाती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी वनस्पति में प्रच्छन्न प्रजनन अंग होते हैं? तो यह कौन से होते हैं? तो ये है जल पत्तियां हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे पुराना नाभिकीय अनुसंधान रिएक्टर है? कौन सा है? अप्सरा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पशु व्यवहार के जैविक अध्ययन का सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो यह है इथोलॉजी। नेक्स्ट है, एक मानक पैमाने वाले आधुनिक मरकरी थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? डैनियल ग्रेवियल फ़ारेनहाइट ने। नेक्स्ट है, समान अध्ययन के प्रश्न। सार्वजनिक क्षेत्र के PSES का कुल हिस्सा बेचकर सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों के निजीकरण की प्रक्रिया को किस नाम से जाना जाता है? तो इसे बोलते हैं विनिवेश। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पड़ोसी देश पाक जल डमरू मध्य और मन्नार की खाड़ी द्वारा निर्मित समुद्र के एक संकीर्ण चैनल के द्वारा भारत से अलग होता है? तो यह है श्रीलंका। नेक्स्ट है, बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला का नाम बताइए। तो यह है अमृता प्रीतम। बुकर पुरस्कार, सॉरी दोस्तों, इसे कोई और पुरस्कार मिला है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अरुंधति रॉय। तो इसका आंसर अरुंधति रॉय आ रहा है बुक में। नेक्स्ट है, सर विलियम्स जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब की थी? तो ये की थी 1784 में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस में जेनेटिक इंजीनियरिंग शामिल है?
तो यह जीन क्रांति। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक किंग जॉर्ज पंचम और क्वीन मैरी का भारत में स्वागत करने के लिए बनाया गया था जो गुजराती शैली से प्रभावित था? तो यह है गेटवे ऑफ इंडिया। नेक्स्ट है, नादिर शाह ने भारत पर हमला किया था और दिल्ली को लूटा था कब? 1739। नेक्स्ट है, पुस्तक बहुरूपी गांधी किसने लिखा है? तो यह है अनु बंदोपाध्याय। नेक्स्ट है, केरल में मोपला विद्रोह, मालाबार विद्रोह कब हुआ? तो 1921 में। नेक्स्ट है, अजंता की गुफाएं कहाँ पर स्थित हैं? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है, भारतीय निर्वाचन आयोग के अनुसार भारतीय निर्वाचन आयोग के अनुसार राजनैतिक दल चुनाव पूर्व किस अवधि में अपना घोषणा पत्र जारी नहीं कर सकता? तो ये है 48 घंटे पहले नहीं कर सकता। नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रीय जलमार्ग 1 के अनुसार इलाहाबाद हल्दिया मार्ग की लंबाई कुल कितनी है? तो इसकी है 1620 किलोमीटर। नेक्स्ट है, computer और इंटरनेट के क्षेत्र में W3C का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका पूर्ण रूप है World Wide Web Consortium, World Wide Web Consortium इसका पूर्ण रूप है। नेक्स्ट है, भारत सरकार द्वारा जल क्रांति अभियान किस वित्तीय वर्ष के दौरान शुरू किया गया था? तो 2015-16। नेक्स्ट है, श्री गुरु नानक देव जी का जन्म राय भोई की तलवंडी वर्तमान ननकाना साहिब में कब हुआ था? तो ये हुआ था 1469 में। कब हुआ था? 1469 में। नेक्स्ट है, 16वीं लोकसभा के अध्यक्ष का नाम क्या था? सुमित्रा महाजन। नेक्स्ट है, भारत में दोनों सदनों लोकसभा और राज्यसभा द्वारा प्रस्तुत और पारित किए गए सभी विधेयक किसके अनुमोदन के बाद ही लागू हो सकते हैं? तो ऐसा है राष्ट्रपति के नेक्स्ट है चैलेंजर द्वीप डीप मतलब गर्त की बारी हो रही, किस पर स्थित चैलेंजर डीप को पृथ्वी का ज्ञात सबसे गहरा बिंदु माना जाता है? तो ये है मैरियाना की खाड़ी। नेक्स्ट है MRTP अधिनियम 1969 में निम्नलिखित में से MRTP का कौन सा पूर्ण रूप सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा Monopolies Restrictive Trade and Practices Act. Next है भारतीय संविधान के अनुसार पंचायत सदस्य होने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु कितनी है? तो ये है 21 साल। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन से स्वतंत्रता सेनानी का संबंध काकोरी रेलगाड़ी डकैत कांड से नहीं था? तो भगत सिंह नहीं थे इसमें सम्मिलित। नेक्स्ट है हम्पी को विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया किसके द्वारा? यूनेस्को द्वारा। नेक्स्ट है विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई? तो 1995 में। नेक्स्ट है इनमें से कौन सा एक देश भूतपूर्व USSR का हिस्सा नहीं था? फिनलैंड। नेक्स्ट है इसरो ने IRS data प्राप्त करने के लिए अपने अंटार्कटिका के भारतीय स्टेशन में स्थापना की है। तो ये की है AGEOS की। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस राज्य में प्रसिद्ध सूर्य मंदिर स्थित है? तो यह है उड़ीसा में। नेक्स्ट है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर की स्थापना कब किया गया था? 1976 में। नेक्स्ट है सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो ये राजस्थान में है। नेक्स्ट है एक्सेल में दाईं ओर और सक्रिय सेल के साथ चयनित सेल को भरने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो यह है Ctrl+R।
नेक्स्ट है 22 नंबर सेट जो कि 12 जनवरी 2021 को सेकंड शिफ्ट में आए हुए सामान्य विज्ञान के प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है, आपतित प्रकाश के माध्यम की क्षमता को इसके संदर्भ में भी व्यक्त किया जाता है। तो यह प्रकाशीय सघनता। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा पौधे की वृद्धि मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण है? किसकोग्राफ। नेक्स्ट है, लैक्टिक एसिड क्या है? लैक्टिक एसिड क्या है? तो यह 3 कार्बन परमाणु का अणु है। नेक्स्ट है, पौधे के बीज में भ्रूण होता है जो उचित परिस्थितियों में अंकुरित हो जाता है। इस प्रक्रिया को इनमें से किसके रूप में जाना जाता है? तो यह अंकुरण। नेक्स्ट है, किस पीढ़ी के कंप्यूटर भारी वैक्यूम ट्यूब आधारित और महंगे थे? पहली पीढ़ी के। नेक्स्ट है, मनुष्य में निम्न में से किसकी ऑक्सीजन के लिए उच्च आत्मीयता है? हीमोग्लोबिन। नेक्स्ट है, गोलीय दर्पण की परावर्तक सतह का केंद्र बिंदु क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है ध्रुव। समान अध्ययन के प्रश्न। पहला प्रश्न है, पूंजी के नियमित मूल्य क्षय को समायोजित करने के लिए क्रम में किए गए सकल निवेश के मूल्य को क्या कहा जाता है? मूल्य ह्रास। नेक्स्ट है, कुल स्थिर लागत और कुल परिवर्तनीय लागत का योग कहलाता है कुल कीमत। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध लोकगीत कजरी की कहाँ लोकप्रिय है? ये उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है, WWW के लिए इनमें से किस प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है? तो यह है HTTP। Next है, इनमें से किस इस्पात संयंत्र की स्थापना छत्तीसगढ़ के दुर्ग जिले में रूसी सहयोग से की गई थी और इसमें 1959 में उत्पादन शुरू हुआ था? तो ये था भिलाई इस्पात संयंत्र। नेक्स्ट है, इनमें से किसकी स्थापना लीग ऑफ नेशंस के स्थान पर की गई थी?
संयुक्त राष्ट्र संघ। नेक्स्ट है, इनमें से किसे मिल्कमैन ऑफ इंडिया कहा जाता है? तो डॉक्टर वर्गीज कुरियन। नेक्स्ट है, इनमें से किस चिकित्सक ने भारत आकर 1994 से 1815 तक वो 1794 से दोस्तों, 1794 से 1815 तक बंगाल मेडिकल सर्विस में काम किया और भारत के कई विविध क्षेत्रों में महत्वपूर्ण सर्वेक्षण एवं खोज की। कौन थे? तो यह है फ्रांसिस बुकानन। नेक्स्ट है, 1948 में वैश्विक व्यापार को विनियमित करने के लिए GATT की स्थापना की गई थी। GATT का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका होता है general agreement on tariffs and trade. Next है, वेल्थ ऑफ नेशन नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके हैं एडम स्मिथ। नेक्स्ट है, मनोरा का किला कहाँ स्थित है? मनोरा का किला कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा राज्य बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो उड़ीसा। नेक्स्ट है, जब लोगों को बजट के माध्यम से वित्त पोषित किया जाता है और सार्वजनिक वस्तुओं को किसी भी प्रत्यक्ष भुगतान से मुक्त उपलब्ध कराया जाता है तो इसे क्या कहते हैं? तो इसे बोलते हैं सार्वजनिक प्रावधान। क्या बोलते हैं? सार्वजनिक प्रावधान। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने पाकिस्तान के गठन की मांग का विरोध किया? खान अब्दुल गफ्फार खान ने। नेक्स्ट है, इनमें से कौन भारत में सबसे नवीनतम नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र है? तो ये कुडनकुलम। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध उपन्यास अनटचेबल किसके द्वारा लिखा गया है? तो यह है मुल्कराज आनंद। नेक्स्ट है, इनमें से किस रेशेदार फसल का उपयोग मोटे कपड़े, बैग, थैले और सजावट सामान बनाने के लिए किया जाता है? तो यह है जूट। नेक्स्ट है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल की नियुक्ति से संबंधित है? तो 155। नेक्स्ट है, एमनेस्टी इंटरनेशनल नामक संगठन इनमें से किसकी सुरक्षा पर केंद्रित है? तो यह मानवाधिकार से संबंधित है। नेक्स्ट है, कौन सा आंदोलन शांतिपूर्ण होने कौन सा आंदोलन शांतिपूर्ण होने के लिए पर्याप्त नकारात्मक था लेकिन प्रभावी होने के लिए पर्याप्त सकारात्मक था? असहयोग आंदोलन। नेक्स्ट है, अरुंधति रॉय को किस पुस्तक के लिए बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो इनकी पुस्तकें ये रही, तो इन्हें किस में मिला था? इन्हें मिला था the God of Small Things. Next है, 1793 में स्थायी बंदोबस्त लागू होने के समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस। नेक्स्ट है, जय जवान जय किसान का प्रसिद्ध नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री। नेक्स्ट है, भारत में सीमा सड़क संगठन की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी 1960। इसकी हुई थी 1960 में स्थापना, मई 1960। नेक्स्ट है, कौन 23 साल 1802 से 1825 तक भारत में रहे जिनकी पेंटिंग आम लोगों को के रोजमर्रा के जीवन के परिदृश्य और दृश्यों को चित्रित करती है? तो ये हैं जॉर्ज चिन्नेरी। अगले सेट पर चलते हैं। नेक्स्ट है 23 नंबर सेट, जो कि 13 जनवरी 2021 को फर्स्ट शिफ्ट में आए हुए प्रश्न है। पहला प्रश्न है, उस विश्व प्रसिद्ध वैज्ञानिक का नाम बताइए जिसे सापेक्षता के सिद्धांत के लिए जाना जाता है। तो ये है अल्बर्ट आइंस्टीन। नेक्स्ट है, वह क्षेत्र जहां स्रोत से आने वाला पूरा प्रकाश अवरुद्ध हो जाता है क्या कहलाता है? तो यह है प्रछाया। नेक्स्ट है, थियोफैक्टस को निम्न में से किसका जनक माना जाता है? थियोफैक्टस को निम्न में से किसका जनक माना जाता है? तो यह है किसके जनक? वनस्पति विज्ञान के। नेक्स्ट है, परस्पर संबंधित फाइलों का संग्रह और प्रोग्राम का एक सेट जो उपयोगकर्ता को फाइलों तक पहुंचने और संशोधित करने की अनुमति देता है के रूप में जाना जाता है। तो यह है database management system. Database management system. Next है, बायोगैस एक उत्कृष्ट ईंधन है क्योंकि इसमें 75% तक मौजूद होती है मीथेन। नेक्स्ट है, पदार्थ की प्रकृति से संबंधित मूलभूत सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था?
John Dalton. Next है, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत और ऊर्जा प्रणालियों से संबंधित है? फोटोवोल्टाइक प्रभाव। नेक्स्ट है, समान अध्ययन के प्रश्न। इनमें से किसने अपने साम्राज्य को संगठित एवं मजबूत बनाने के लिए सिंधु घाटी से लेकर पश्चिम बंगाल में स्थित सोनार घाटी तक शाही सड़क का निर्माण कराया था, जिसका नाम ब्रिटिश काल के दौरान बदलकर जीटी रोड कर दिया गया था? तो ये थे शेरशाह सूरी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस बैंक की स्थापना 1770 में भारत के कलकत्ता में यूरोपीय प्रबंधन के अधीन की गई थी? Bank of Hindustan. Next है, भारत के उस स्थान का नाम बताइए जहां शून्य मील का पत्थर देखा जा सकता है, जिसमें बलुआ पत्थर से बने 4 घोड़ों युक्त एक स्तंभ की आकृति बनी हुई है। तो ये है नागपुर। नेक्स्ट है, प्रोग्रामिंग भाषा C++ का विकास AT&T bell laboratories में, इसमें तो दिख नहीं रहा है उसका नाम जिसने किया था, आप देख लेना, ने किस दशक में किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा 1980 के दशक में। नेक्स्ट है, भारत ने पोखरण में अपना दूसरा परमाणु परीक्षण किस वर्ष किया था? तो ये था 1998 में। नेक्स्ट है, स्वराज पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई? 1923 में। नेक्स्ट है, भारत का स्टैचू ऑफ यूनिटी किस राज्य में स्थित है? तो यह गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनता है 24 अक्टूबर को। नेक्स्ट है, 6 सर्वाधिक जनसंख्या वाले देश किस महाद्वीप में स्थित हैं? तो ये है एशिया में। कौन से महाद्वीप में? एशिया में। नेक्स्ट है नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, नीति आयोग का गठन 2015 को भारतीय योजना आयोग को समाप्त करके उसके स्थान पर किया गया, कब? डेट क्या थी? 2015 में तो हुआ था, लेकिन डेट और आपको बताना है। तो ये था 1 जनवरी 2015 को।
नेक्स्ट है, भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित सुप्रसिद्ध गायक भूपेन हजारिका किस राज्य से संबंधित हैं? तो ये असम से हैं। नेक्स्ट है, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1 अप्रैल को 5 करोड़ की शेयर पूंजी के साथ हुई थी, कब? तो 1935 में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संसद का अंग नहीं है? कौन इनमें से कौन जो है भारतीय संसद का अंग नहीं है? तो इसमें राष्ट्रपति है, लोकसभा, राज्यसभा, राज्य की विधानसभा नहीं है। नेक्स्ट है, 1798 में निम्न में से कौन सा गवर्नर जनरल बना और कलकत्ता में अपने लिए एक विशाल महल गवर्नमेंट हाउस का निर्माण कराया? Lord Wellesley. Next है, फतेहपुर सीकरी स्थित बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने कराया था? तो ये कराया था अकबर ने। नेक्स्ट है, नेक्स्ट प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किस शहर को भारत में महलों का शहर the city of the palaces के रूप में जाना जाता है? तो ये है कलकत्ता। नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? Lord Mountbatten. Next है, पदार्थ की प्रकृति से संबंधित मूलभूत सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो ये थे जॉन डाल्टन। John Dalton. Next है, इनमें से किस वर्ष के दौरान लोकसभा और राज्य विधानसभा चुनाव के लिए मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई? तो ये 1988। नेक्स्ट है, उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने 1815 में भारत का पहला सर्वेयर जनरल नियुक्त किया था। तो ये हैं, कौन है ये? Colin Mackenzie. Next है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ये है तिरुवनंतपुरम। नेक्स्ट है मेगालोपोलिस एक ग्रीक शब्द है जिसका अर्थ है महान शहर। इसे 1967 द्वारा लोकप्रिय बनाया गया था। किसके द्वारा? तो ये बनाए गए थे भैया, लोकप्रिय बनाया गया था जीन गॉटमैन। नेक्स्ट है, किसकी अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने 31 दिसंबर 1929 को लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य का पूर्ण स्वराज्य को अपना अंतिम लक्ष्य घोषित किया था? किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो इसकी अध्यक्षता की थी जवाहरलाल नेहरू जी ने। नेक्स्ट है, आधार पर 12 अंकीय विशिष्ट संख्या है जिसे जारी किया जाता है किसके द्वारा? तो ओडाई के द्वारा जारी किया हो जाता है। इसका फुल फॉर्म बताना है। यूनिक आइडेंटिफिकेशन, देख इसका होता है unique identification authority of India A. Next है, प्रथम पंचवर्षीय योजना का मसौदा तैयार करने में शामिल युवा अर्थशास्त्री कौन थे? KN Raj. Next है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय मानक समय को सटीक ढंग से दर्शाता है? GMT plus 5.5। Next है, अवध राज्य को किसने ब्रिटिश राज्य में विलय किया? तो ये किया था विलय डलहौजी ने, लॉर्ड डलहौजी। नेक्स्ट है, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय इनमें से कहाँ पर स्थित है, किस स्थान पर है? तो ये है जिनेवा। नेक्स्ट है, भारत कितनी बार पुरुषों के ICC cricket world cup के एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय प्रारूप के फाइनल तक पहुंचा? कितनी बार बताइए, आपका अच्छा प्रश्न है, बताइए कितनी बार पहुंचा? ऐसा हुआ 2 बार। चलिए चलते हैं अगले टेस्ट में।